नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का PW OnlyIAS पर। हम लोग देख रहे हैं 2023 में हिंदी साहित्य मुख्य परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों को, यानी उनके एनालिटिकल अप्रोच को हम लोग देख रहे हैं और साथ ही एक ट्रेंड एनालिसिस भी देखेंगे कि किस तरीके से हिंदी साहित्य के प्रश्न हर वर्ष पूछे गए, किन खंडों पर अधिक जोर दिए जाने की आवश्यकता है। भाषा खंड पर अधिक जोर दें, कविता खंड पर जोर दें, गद्य खंड पर अधिक जोर दें या हिंदी साहित्य पर अधिक हम लोग ध्यान दें, यानी हिंदी साहित्य का इतिहास। प्रश्नों की प्रकृति नहीं बदलती है, याद रखिए। हिंदी साहित्य की मुख्य परीक्षा में प्रश्नों की प्रकृति वही रहती है, प्रश्न वही रहते हैं, बस उनके पूछे जाने का पैटर्न थोड़ा बहुत बदलता है, यानी एक ही प्रश्न को घुमा फिरा करके पूछा जाता है। अगर हम लोग गौर करें 2023 और उससे पहले के प्रश्नों को, तो आप देखेंगे कि फर्स्ट पेपर में उसका जो पार्ट वन होता है भाषा खंड, कुछ खंडों से हर बार दो तीन चार प्रश्न आते ही हैं। जैसे फर्स्ट यूनिट है अपभ्रंश अवहट्ठ प्रारंभिक हिंदी, 2023 में आप देखें कि कुल दो प्रश्न पूछे गए हैं, लेकिन अन्य वर्षों में आप देखेंगे तो भी यहाँ से प्रश्न आते हैं, दो एक तीन प्रश्न आते ही हैं। ऐसे ही दोस्तों ब्रज और अवधी को देखेंगे यूनिट टू, यानी ब्रज अवधी खड़ी बोली के विकास को, तो यहाँ से भी दो या मिनिमम एक प्रश्न। ऐसे ही जब आप आगे बढ़ेंगे तो जो सिद्धनाथ साहित्य है या जो खड़ी बोली का विकास है, आदिकालीन विकास, मध्यकालीन विकास और आधुनिक विकास, वो भी इतना महत्वपूर्ण है कि कभी वहाँ से, इस बार तो एक ही प्रश्न है, लेकिन 22 में देखिए चार प्रश्न है, ऐसे ही 20 में तीन प्रश्न है। तो ये भाषा खंड का प्रत्येक यूनिट बड़ा ही महत्वपूर्ण है। इसको खूब इत्मीनान से आप लोग पढ़ें, इसकी तैयारी करें तो आप असफल नहीं रहेंगे। ऐसे भी हिंदी साहित्य में वही सफल होते हैं या अच्छे अंक लाते हैं या टॉपर्स की श्रेणी में आते हैं जो भाषा खंड पर बहुत अच्छी मेहनत करके गए हैं। दोस्तों साहित्य इतिहास खंड फर्स्ट पेपर में आप देखेंगे तो दो खंड है, भाषा खंड और साहित्य इतिहास।
भाषा खंड तो अनिवार्य रूप से आपको पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि बहुत स्कोरिंग है। साहित्य इतिहास का एरिया बहुत बड़ा होता है क्योंकि इसमें गद्य का विकास भी है, साहित्य के कालखंडों का विकास है, गद्य की अलग-अलग विधाओं का विकास है और उसमें भी कई स्वतंत्र विधाएं हैं। आपको आलोचना पढ़ने की ज़रूरत है, निबंध पढ़ने की ज़रूरत है, आपको नाटक उपन्यास का विकास पढ़ना और फिर सेकंड पेपर में भी पढ़ना है। तो ये जो खंड है, यानी फर्स्ट पेपर का भाषा खंड तो महत्वपूर्ण है ही, फर्स्ट पेपर का सेकंड खंड साहित्य का इतिहास भी उतना ही महत्वपूर्ण है। बेशक अंकों के लिहाज से ये थोड़ा कमज़ोर होता है, लेकिन ये खंड बहुत बड़ा होता है, तो आपको इस पर और ज़्यादा ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। क्योंकि यहाँ से भी आप देखेंगे तो 2023 में आदिकाल से दो प्रश्न है, भक्ति काल से भी दो प्रश्न है, लेकिन और वर्षों में देखेंगे तो 2022 में आप देखिए रीतिकाल से तीन प्रश्न है। वैसे ही आप 2021 में देखेंगे तो कथा साहित्य के विकास से चार प्रश्न है, यानी नाटक उपन्यास के विकास से चार प्रश्न है। तो आप इस खंड को भी खूब इत्मीनान से तैयार करें। कुल मिला के आप जानते हैं जैसा कि जो एक पेपर होता है वो 250 अंक का होता है और दूसरा पेपर भी 250, दोनों को जोड़ देंगे तो 500 अंक का होता है। कितने अंक का होता है? 500 अंक का। यानी यदि अंकों के लिहाज से हम बात करें तो फर्स्ट पेपर का भाषा खंड आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, अति अंकदायी है। और जब सेकंड पेपर की बात करें तो वहाँ भी याद रखिए काव्य खंड आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण। गद्य साहित्य, कथा साहित्य थोड़ा आसान है, हर कोई तैयार करके जाता है। तो आप भाषा खंड फर्स्ट पेपर में और सेकंड पेपर में काव्य खंड को खूब फोकस कीजिए। बाकी ट्रेंड एनालिसिस को आप देखते रहिए तो हर खंड से प्रश्न आता है। अब तो मैं आपसे एक बात कहूँगा कि सभी खंडों को आप ढंग से तैयार करें, किसी चीज़ को छोड़िए मत, उसको पढ़ करके जाइए। बेशक कम ही पढ़ के जाइए, लेकिन हर खंड को पढ़ के जाइए। हाँ, ये संभव है कि हमारा प्रत्येक खंड बहुत अच्छा तैयार नहीं हो सकता, प्रत्येक टॉपिक पर हमारी उतनी ही पहुंच नहीं हो सकती, उतनी ही पकड़ नहीं हो सकती, लेकिन तो भी कोशिश कीजिए कि हर चीज़ को कमोबेश पढ़ के समझ के जाइए, क्योंकि अब जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो पूरे सिलेबस से पूछे जा रहे हैं। बेशक छोटे प्रश्न हो, बेशक 10 नंबर के या 15 नंबर के ही प्रश्न हो, लेकिन सभी खंड से, सभी टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। तो आइए आज हम लोग फर्स्ट पेपर को देखते हैं। 2023 में फर्स्ट पेपर हमारा कैसा रहा है, फर्स्ट पेपर में किस तरीके के प्रश्न पूछे गए हैं, एक एक करके उन प्रश्नों पर विचार करते हैं और उनके आंसर को देखते हैं। दोस्तों, याद रखिए, चाहे फर्स्ट पेपर हो चाहे सेकंड पेपर हो, दोनों में प्रश्न संख्या एक और पाँच ये दोनों अनिवार्य होते हैं। इन दोनों को आपको लिखना ही लिखना है, आप इनसे बच नहीं सकते। फर्स्ट पेपर का जो पहला प्रश्न है उसमें पांच प्रश्न पूछे गए हैं दस दस अंक के। ये टिप्पणी के प्रश्न हैं और पहली टिप्पणी आपसे पूछी गई है 2023 में, आरंभिक हिंदी की प्रमुख विशेषताओं की चर्चा करें। याद रखिए, भाषाखंड अपने आप में पूरी तरह मैथमेटिकल है, पूरी तरह सूत्र पर आधारित है। इन सूत्रों को एक एक करके आप जान लेंगे, समझ लेंगे तो आपके लिए लिखना बहुत सहज हो जाएगा। कैसे? अब मान लीजिए स्वरागम क्या है, स्वरलोप क्या है, इन चीज़ों को आप थोड़ा समझिए। स्वरागम किसे कहते हैं, स्वरलोप किसे कहते हैं, क्षतिपूर्ति दीर्घीकरण का क्या अर्थ होता है, ऐसे ही यश्रुति किसे कहते हैं, अकारण अनुनासिकता किसे कहते हैं, अकारण अनुनासिकता किसे कहते हैं, और भी कई विशेषताएं हैं ध्वनिगत विशेषताओं को लेकर के, अल्पप्राण का महाप्राणीकरण, घोषीकरण किसे कहते हैं। व्याकरणगत विशेषताओं में भी आप देखेंगे तो संज्ञा संबंधी विशेषताएं क्या हैं, संज्ञा के बहुवचन रूप कैसे बनाए जाते हैं, क्रियाओं के रूप कैसे देखे गए, वर्तमान काल की क्रिया कैसी, भूतकाल की क्रिया कैसी होती है, भविष्यत काल की क्रिया किस रूप में प्रयोग की जाती है। अन्य रूपों में देखें विशेषण का क्या मतलब होता है, विकारी विशेषण, अविकारी विशेषण किसे कहते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा पूर्वकालिक क्रिया किसे कहते हैं, संज्ञार्थक क्रिया किसे कहते हैं, परसर्ग का क्या मतलब होता है, विभक्ति और परसर्ग में क्या अंतर होता है। अगर आप इन चीज़ों को जान रहे हैं तो भाषा विज्ञान के प्रश्न आपके लिए बहुत ही सहज हो जाते हैं। अब विशेषता पे बात पूछी गई है, आरंभिक हिंदी की विशेषता। तो जब हम किसी भाषा की विशेषता लिखते हैं तो भाषा की विशेषता को तीन रूपों में लिखिए। किन किन रूपों में? नंबर एक, ध्वनिगत विशेषता। नंबर दो, व्याकरणगत विशेषता। और नंबर तीन, शब्दगत विशेषता। नंबर तीन, शब्दगत विशेषता।
ध्वनियों के कितने भेद होते हैं? तो दो, स्वर और व्यंजन। स्वर ध्वनियों के कितने भेद हैं? तो चार, ह्रस्व स्वर ध्वनि, दीर्घ स्वर ध्वनि, संयुक्त स्वर ध्वनि, प्लुत स्वर ध्वनि। अब दोस्तों अगर इतनी चीज़ों की जानकारी है तो आप बड़े इत्मीनान से आरंभिक हिंदी की विशेषता लिख सकते हैं। सबसे पहले स्वरों में चर्चा करें कि आरंभिक हिंदी में, जैसे मान लीजिए, चूंकि आपको टिप्पणी का प्रश्न लिखना है दस नंबर का, इसीलिए आपको छोटे में लिखना है, तो आप लिखिए कि आरंभिक हिंदी की काल सीमा, थोड़ी भूमिका बना दीजिए। सबसे पहले जो प्रश्न का उत्तर लिखते हैं उसमें क्या लिखते हैं? भूमिका बनाते हैं। तो आरंभिक हिंदी की काल सीमा एक हजार से लेकर के चौदह सौ ईस्वी तक रही है। पहली बात। दूसरी बात, दूसरी बात भूमिका में ही लिख दें कि आरंभिक हिंदी अवहट्ट की परवर्ती भाषा रही है और हिंदी की पूर्ववर्ती रही है, यानी अपभ्रंश के विकृत रूपों से जो लोक बोलियां या देसी भाषाएं जन्मी उन्हें ही आरंभिक हिंदी कहते हैं। तो कह सकते हैं कि अवहट्ट से जो लोक भाषाएं या हिंदी की देसी बोलियां जन्मी, देसी ऐसे लिखिएगा बोलियां, उन्हें ही प्रारंभिक हिंदी कहा गया। प्रारंभिक हिंदी को ही आरंभिक हिंदी कहा गया। कई अर्थों में इसे ही पुरानी हिंदी कहते हैं, इसे कई नामों से जाना गया। प्रारंभिक हिंदी ही, प्रारंभिक हिंदी ही आरंभिक हिंदी है, इसे ही पुरानी हिंदी का भी नाम दिया गया। करेक्ट है दोस्तों। अब अगर भूमिका आपने तैयार कर ली तो आपको इन तीनों पर दो दो तीन तीन बातें लिखने की ज़रूरत है। कैसे? तो आप लिख सकते हैं कि आरंभिक हिंदी में जैसे इसको भाग एक बना लिया, क्या बना लिया? भाग एक। अब आप लिखें भाग दो में, किसमें? भाग दो में। क्या लिखेंगे भाग दो में? आरंभिक हिंदी की ध्वनिगत विशेषताएं, आरंभिक हिंदी की ध्वनिगत विशेषताएं, और उसमें क्या-क्या लिखेंगे? तो आरंभिक हिंदी की ध्वनियों में री ध्वनि री की तरह विकृत होती है या ई की तरह विकृत होती है। कैसे? तो ऋषि से ऋषि, कृष्ण से किशन, करेक्ट है। ऐसे ही कुछ और ध्वनियों के बारे में चर्चा करें कि आरंभिक हिंदी में अ स्वर ध्वनि ऐ में बदल जाती है, औ स्वर ध्वनि औ में बदल जाती है, संयुक्त स्वर ध्वनि है, इसे स्वर संयोग कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? स्वर संयोग कहते हैं। आप अन्य ध्वनियों पर भी लिख सकते हैं कि आरंभिक हिंदी में, आरंभिक हिंदी में अल्पप्राण ध्वनि महाप्राण में बदल जाती है, अल्पप्राण महाप्राण में बदल जाती है, महाप्राण ध्वनि महाप्राण ध्वनि ह में बदल जाती है। अब इन सब के नियम हैं। जब आप लोग डिटेल में क्लास करेंगे या आप में से बहुत से लोग क्लास किए होंगे तो अल्पप्राण ध्वनि पहली और तीसरी को कहते हैं। वही पहली अल्पप्राण ध्वनि महाप्राण में बदलती है जिसके पहले ऊष्म व्यंजन है। कैसे? जैसे पुस्तक, देखिए ये पहली अल्पप्राण ध्वनि है, इसके पहले आधा ऊष्म व्यंजन है, इसीलिए पुस्तक से पोथय या पोथी, त का थ परिवर्तन। हस्त से हाथ, मस्तक से माथा या माथय, है ना। और फिर महाप्राण ध्वनि ह में बदल जाती, कैसे? दधि से दही, वधु से बहू। महाप्राण ध्वनि जिसके उच्चारण में मुंह से अधिक हवा निकले। इतना बताने के बाद आप ये भी बता सकते हैं कि स्वरों की संख्या आरंभिक हिंदी में पहले से बढ़ी। स्वरों की संख्या आरंभिक हिंदी में पहले से बढ़ी। अपभ्रंश और अवहट्ट की अपेक्षा यहाँ स्वरों की संख्या बढ़ी। आप और भी विशेषता लिख सकते हैं, दिखा सकते हैं। यहाँ परसर्गों की संख्या पहले से बढ़ी, इसीलिए आरंभिक हिंदी पहले से अधिक वियोगात्मक होती गई। आरंभिक हिंदी में संज्ञाओं के बहुवचन। अब थोड़ा व्याकरण पर चर्चा करें। ध्वनियों को आपने बताया, आपके पास बहुत सी ध्वनियां हैं, चूंकि दस नंबर में लिखना है आप सबको लिख नहीं सकते। अकारण अनुना-, अनुनासिकता है, निरनुनासिकता है, घोषीकरण है, यश्रुति है, अल्पप्राण का महाप्राणीकरण है, अन्य ध्वनियां बदलती हैं, जैसे य ध्वनि ज में बदलती है, व ध्वनि ब में बदलती है, ऐसे ही अन्य ध्वनियां ल ध्वनि र में बदल जाती है। तो आप इतना तो लिख नहीं सकते, संक्षिप्त में लिखना होगा आपको, संक्षेप में समय कम है।
तो आप थोड़ा व्याकरण पर भी दिखा सकते हैं कि यहाँ पर सर्गों की संख्या पहले से बढ़ी, यहाँ संज्ञाओं के बहुवचन रूप न प्रत्यय से देखे गए, बानर से बनरन, लरिका से लरिकन, कई रूपों में आप तुलसी की अवधि में देख सकते हैं, सूरदास की ब्रजभाषा में, रहीम की कविता में न प्रयोग है बहुवचन के लिए। जैसे रहीमन चुप हुए बैठिए, देखी दीनन के फेर, दिन से दीनन। तो प्रारंभिक हिंदी में जब आप इतनी बातों को लिखेंगे तो आपके लिए एक टिप्पणी तैयार होगी, प्रारंभिक हिंदी की विशेषताएं। आप और भी दिखा सकते हैं इसमें दिखाने के लिए कि भाई यहाँ जो कर्ता कारक है उसके लिए ने चिन्ह का प्रयोग पूर्वी रूपों में नहीं देखा गया, पश्चिमी रूपों में देखा गया। यहाँ सर्वनामों के रूप देखे गए, जैसे हम की तरह, तुम की तरह, इन उन की तरह, करेक्ट है। ऐसे ही यहाँ विशेषण के रूप लगभग विकारी देखे गए, लेकिन पूर्वी आरंभिक हिंदी में अविकारी विशेषण देखे गए। आप ये भी लिख सकते हैं। आपके पास अगर लगे कि थोड़ा और कुछ जोड़ना है तो जोड़ दीजिए कि आरंभिक हिंदी में सभी प्रकार के शब्द देखे गए, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज सभी शैली के शब्द देखे गए। तब जाकर के ये दस नंबर का आपका प्रश्न तैयार होगा। कौन सा प्रश्न तैयार होगा? आरंभिक हिंदी की मुख्य विशेषताएं। आप क्या कीजिएगा, भाग एक में भूमिका जोड़ दीजिएगा। भाग एक में क्या करेंगे, भूमिका पर चर्चा कर दीजिएगा। ये आरंभिक हिंदी क्या है, इसे और किन नामों से जाना गया, इसकी काल सीमा क्या रही है। भाग दो में जब चर्चा कीजिएगा तो कुछ ध्वनिगत विशेषताओं की चर्चा कीजिएगा, व्याकरणगत कुछ विशेषताएं आपको समझ में आ रही उनकी चर्चा, और शब्दगत विशेषताओं की चर्चा। और भाग तीन पर जब लिखिएगा तो एक निष्कर्ष एक लाइन का दे सकते हैं कि आरंभिक हिंदी वास्तव में अपभ्रंश अवहट्ठ और आज की हिंदी के बीच की कड़ी है। हिंदी बोलियों का समुदाय है। आरंभिक हिंदी अपभ्रंश के विकृत रूपों या जो उससे जन्मी अवहट्ठ है या अपभ्रंश के सामूहिक रूप जिसे हिंदी की लोक बोली या देश भाषा कहते हैं, उसे ही आरंभिक हिंदी कहते हैं। यानी आरंभिक हिंदी ने ही हिंदी के आरंभिक विकास को दर्शाया। आज हिंदी आधुनिक हिंदी, इतना लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, तब जाकर के आपका प्रश्न तैयार होगा। दोस्तों, पहले प्रश्न में दूसरा जो क्वेश्चन पूछा गया, पहले प्रश्न के पांच खंड हैं, यानी पांच उसके छोटे प्रश्न हैं टिप्पणी के। तो पहले प्रश्न का दूसरा प्रश्न है हिंदी भाषा के मानकीकरण में द्विवेदी युग का योगदान। जरा प्रश्न पर विचार कीजिए तो ये जो दूसरा प्रश्न है मानकीकरण, और वो भी द्विवेदी युग में हिंदी का मानकीकरण। जब भी आप मानकीकरण की बात करते हैं तो इस प्रश्न का उत्तर भी बेशक टिप्पणी है, लेकिन तीन भाग में लिखिए। जब भाग एक बनाएं तो बताएं मानकीकरण क्या है। तो मानकीकरण एक संकल्पना है, मानकीकरण एक प्रक्रिया है जिसका अर्थ होता है अनेक रूपता की जगह एक रूपता और विविधता की जगह सर्वमान्यता। कोई भी भाषा तभी मानक कहलाएगी जब उसमें अनेक रूपता खत्म हो जाए। भाषा की लिपि होती है, भाषा के शब्द होते हैं, भाषा की ध्वनि होती है, भाषा का उच्चारण होता है, भाषा का व्याकरण होता है। इन सभी स्तरों पर अनेक रूपता की जगह एक रूपता है, विविधता की जगह सर्वमान्यता, तो उसे ही मानकीकरण या मानक भाषा कहती। द्विवेदी युग में हिंदी के मानकीकरण के लिए कई प्रयास किए गए। तो उत्तर का जब पहला भाग लिखें तो मानकीकरण क्या है इस पर एक लाइन बता दें। भाग दो में बताएं कि द्विवेदी युग में हिंदी के मानकीकरण के लिए कई प्रयास किए गए। एक तो द्विवेदी युग में सरस्वती पत्रिका, सरस्वती पत्रिका के संपादन या मुख्य संपादन संपादक का कार्यभार आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने संभाला और इसीलिए इस युग को द्विवेदी युग कहा गया।
तो जैसे ही आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती प्रेस का, सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य संभाला, उन्होंने जो सबसे बड़ा काम किया वो गद्य और पद्य दोनों के लिए एक ही भाषा खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग, इस पर बल दिया। करेक्ट है। तीसरा काम किया कि हिंदी व्याकरण के मानकीकरण के लिए आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कामता प्रसाद गुरु, आचार्य कामता प्रसाद गुरु और किशोरी दास वाजपेयी के व्याकरण ग्रंथों का सहारा लेकर के हिंदी व्याकरण को मानक करने की कोशिश की। चौथा कार्य किया आचार्य द्विवेदी ने शब्दों के मानकीकरण पर। कई शब्दों को मानक बनाने की उन्होंने कोशिश की। जैसे उनका तर्क था कि समानांतर की जगह समांतर का प्रयोग किया जाए, अंतर्ध्यान की जगह अंतर्धान शब्द का प्रयोग किया जाए और आगामी की जगह आगामी का प्रयोग किया जाए। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आगरा भाषण में एक बहुत बड़ी बात कही थी। उन्होंने कहा था पांचवी बात कि जिनका ध्यान सिर्फ ब्रज क्षेत्र पर है उनकी भाषा तो ब्रज भाषा हो, परंतु जिनका ध्यान संपूर्ण भारतवर्ष पर है, आर्यावर्त पर है, उनकी भाषा खड़ी बोली हिंदी ही हो। फिर एक उन्होंने दूसरा तर्क दिया। देखिए हिंदी को कैसे मानक बनाने की उन्होंने कोशिश की। दूसरा तर्क दिया कि साहित्य में, हिंदी में सब पर कविता हो सकती है, सिर्फ श्रृंगार ही नहीं, उसको राष्ट्रीय प्रयोजन से जोड़ा जाए, उसे सामाजिक प्रयोजन से साहित्य को, कविता को जोड़ा जाए, क्योंकि साहित्य में चींटी से लेकर के हाथी पर्यंत समस्त जीव, राजा से लेकर रंक पर्यंत समस्त मनुष्य, अनंत आकाश, अनंत पर्वत, सब पर कविता हो सकती है। तो साहित्य का उद्देश्य व्यापक हो, नैतिकतावादी उद्देश्य हो। इसीलिए द्विवेदी युगीन साहित्य को हिंदी साहित्य का ज्ञान कांड कहा गया। और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी मानते भी थे कि साहित्य जो है वो ज्ञान की संचित राशि है। द्विवेदी युग में भाषाई अंतर्विरोध पूरी तरह समाप्त हुआ।
भारतेंदु युग में गद्य और पद्य दोनों के लिए अलग-अलग भाषाएं थीं। पद्य के लिए ब्रज भाषा, गद्य के लिए खड़ी बोली। द्विवेदी युग के आते ही गद्य और पद्य दोनों की भाषा खड़ी बोली हो गई। अर्थात द्विवेदी युग में न केवल खड़ी बोली हिंदी का विकास हुआ, बल्कि हिंदी को एक रूप, मानक रूप दिए जाने की भी कई कोशिशें की गईं। आप इसी दौर में देख सकते हैं नागरी प्रचारिणी सभा भी कार्य कर रही थी। सरस्वती प्रेस, जिसे इंडियन प्रेस कहा गया, उसकी भी कई भूमिकाएं थीं और भी कई तरह की संस्थाएं गठित हो रही थीं। यानी आप कह सकते हैं ये जो बीसवीं शताब्दी की शुरुआत थी, बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में द्विवेदी युग में हिंदी के विकास और उसके मानकीकरण की दिशा निर्धारित हुई। तो भूमिका, मुख्य भाग और अंत में निष्कर्ष को भी आप जोड़ सकते हैं। कैसे जोड़ सकते हैं? कि आज की जो हिंदी देखी जा रही है, हिंदी के कई रूप देखे जा रहे हैं। गद्य के रूप में हिंदी, पद्य के रूप में हिंदी, निबंधात्मक हिंदी, पत्र लेखन के रूप में हिंदी, राजभाषा के रूप में हिंदी, इसकी वास्तविक शुरुआत द्विवेदी युग से हुई। तो ये दूसरा प्रश्न था हमारा। कौन सा प्रश्न था? दूसरा प्रश्न, हिंदी भाषा के मानकीकरण के क्षेत्र में द्विवेदी युग का योगदान। पहली बात, मानकीकरण क्या है भूमिका में। दूसरी बात कि द्विवेदी युग में हिंदी के मानकीकरण के लिए क्या-क्या प्रयास किए गए, भाषा के स्तर पर, साहित्य के स्तर पर, व्याकरण के स्तर पर, आप लिपि के स्तर पर भी लिख सकते हैं, शब्द के स्तर पर भी। सरस्वती पत्रिका का संपादन करना और द्विवेदी युग में हिंदी के विकास की कई दिशाएं निर्धारित होती हैं। दस नंबर का प्रश्न है दोस्तों। पहले प्रश्न का जो तीसरा प्रश्न है, यानी प्रश्न संख्या एक का सब पार्ट तीन, टिप्पणी के प्रश्न है पहले प्रश्न में। तो तीसरा है विज्ञान और तकनीकी भाषा के रूप में हिंदी का विकास। देखिए, प्रौद्योगिकी से हिंदी कैसे जुड़ी, टेक्नोलॉजी से हिंदी कैसे जुड़ी। तो जब ये आप प्रश्न तैयार करते हैं तो इसकी एक भूमिका बनाएंगे कि कोई भी भाषा तभी विकसित मानी जाएगी, कोई भी भाषा तभी प्रौढ़ मानी जाएगी जब वह विज्ञान और तकनीकी से भी जुड़े, टेक्नोलॉजी से भी जुड़े।
हिंदी आज से नहीं, लगभग 50-60 साल पहले से ही विज्ञान और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र से जुड़ती चली आई है। कैसे? कई संस्थाएं हैं, जैसे बिट्स पिलानी, आपने नाम सुना होगा, जैसे बीआईटी मेसरा, जैसे आपने सुना होगा एप्पल कंप्यूटर, जैसे माइक्रोसॉफ्ट संस्था का नाम आपने सुना होगा या कंपनी का नाम सुना होगा, जैसे आपने अमेरिका में एमआईटी का नाम सुना होगा, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। इन संस्थाओं के द्वारा या भारत सरकार के मानव संसाधन मंत्रालय, यहाँ तक कि गृह मंत्रालय के द्वारा भी अलग-अलग कई सॉफ्टवेयर विकसित किए गए, जैसे आई लिप का विकास हुआ, जैसे जिस्ट सेल का विकास हुआ। हिंदी की लिपि देवनागरी में अलग-अलग भाषाओं को अनुवाद करने या अंतरित करने की कोशिश। देहरादून शाखा, माइक्रोसॉफ्ट की देहरादून शाखा ने भी कई भाषाओं को देवनागरी लिपि में अंतरित करने की कोशिश की। एप्पल कंप्यूटर वालों ने भी इस क्षेत्र में कार्य किया। ऐसे ही जो हमारे आई आई टीज हैं या बी I T Mesra है या बिट्स पिलानी है या अमेरिका में एम I T जैसी संस्थाओं ने भी कंप्यूटर से देवनागरी लिपि को या हिंदी को जोड़ने की कोशिश की। आधुनिक संयंत्रों में, आधुनिक टेक्नोलॉजी में हिंदी किस प्रकार सहयोगी हो सकती है, कैसे टच स्क्रीन से जोड़ा जा सकता है, कैसे कीपैड से हिंदी को जोड़ा जाए, किस प्रकार कंप्यूटरीकृत हिंदी का विकास हो, कंप्यूटर के क्षेत्र में हिंदी का विकास हो, उसी दिशा में अलग-अलग कार्य किए गए। टाइपराइटर को हिंदी में विकसित करने की कोशिश, हिंदी में टाइपिंग के लिए अलग-अलग फॉन्ट्स का विकास हुआ, जैसे कृतिदेव का, चाणक्य का, चाणक्य 909 का, ये अलग-अलग फॉन्ट्स रहे हैं। तो अगर आपको इन चीज़ों की समझ हो तो आप इस प्रश्न को भी खूब बढ़िया लिख सकते हैं कि कोई भी भाषा तभी प्रौढ़ मानी जाती है, कोई भी भाषा तभी पूरी तरह विकसित मानी जाती है जब वह मानक तो हो ही, साथ ही विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में भी सहयोगी हो।
हिंदी का विकास, हिंदी और उसकी लिपि देवनागरी का विकास विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में भी देखा जा सकता है। अलग-अलग सॉफ्टवेयर के रूप में, अलग-अलग संस्थाओं के योगदानों के द्वारा, अलग-अलग व्यक्तियों के योगदानों के द्वारा, वैज्ञानिकों के योगदानों के द्वारा, हिंदी भाषी और हिंदी सेवियों के प्रयोग के द्वारा। तो ये प्रश्न विज्ञान का और तकनीकी के रूप में हिंदी के विकास से जुड़ा हुआ है। पहले ही प्रश्न का जो चौथा डी है, यानी ए बी सी हमने देखा, अब ये डी, ये भी दस नंबर। देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता। कोई भी लिपि वैज्ञानिक कब होती है? जब उस लिपि में कई प्रकार के गुण हों। कोई भी लिपि वैज्ञानिक तब मानी जाती है जब वह लिपि आदर्श लिपि हो, और लिपि आदर्श तब मानी जाती है जब उसे कम समय में लिखा जाए, आसानी से लिखा जाए, जो लिखा जाए, जो लेखन हो उसे पढ़ा जाए, और जो पढ़ा जाए यानी जो बोला जाए वही लिखा जाए। उस लिपि में जो वर्ण क्रम है वह पूरी तरह व्यवस्थित हो, उस लिपि में मूक वर्ण जैसी समस्या न हो, साइलेंट लेटर। यदि वह लिपि अक्षरात्मक है, यदि वह लिपि अक्षरात्मक है तो कम समय में लिखी जाएगी। उस लिपि पर शिरोरेखा है तो वह लिपि सुंदर होगी। अब यदि इस क्रम में हम लोग बात करें क्यों देवनागरी लिपि वैज्ञानिक है, तो आप कह सकते हैं, एक भूमिका बनाइए भाग एक, कि कोई भी लिपि तभी वैज्ञानिक होगी जब वह अन्य लिपियों की तुलना में कम समय में लिखी जाए, पढ़ने में सहज हो, उसका वर्ण क्रम या वर्णमाला व्यवस्थित हो, वह लिपि देखने में सुंदर हो तथा उसका लेखन और पाठन अत्यंत वैज्ञानिक हो। जो लिखा जाए वो पढ़ा जाए, जो पढ़ा जाए उसे ही लिखा जाए।
उसमें वर्णों की संख्या उपयुक्त हो। अब आप देखिए, जब हम बात करते हैं रोमन लिपि अंग्रेजी की, तो लिखते कुछ पढ़ते कुछ, R O U G H लिखते हैं रोग, पढ़ते हैं रफ, है ना। लाघ लिखते हैं लॉग, पढ़ते हैं लाफ। ऐसे ही कई शब्दों में कई वर्ण साइलेंट हैं। कनॉलेज को नॉलेज पढ़ते हैं, पेनोमोनिया को निमोनिया पढ़ते हैं, टसुनामी को सुनामी पढ़ते हैं। लेकिन देवनागरी लिपि इस अर्थ में वैज्ञानिक है क्योंकि पहली बात इसमें वर्ण व्यवस्था पूरी तरह क्रम में है। कैसे? पहले स्वर वर्ण है, फिर व्यंजन है। स्वरों में भी एक छोटा स्वर, एक बड़ा स्वर, एक ह्रस्व स्वर, एक दीर्घ स्वर, फिर संयुक्त स्वर है, ए, ऐ, ओ, औ। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, देवनागरी लिपि में जो व्यंजन वर्ण है वो भी पूरी तरह व्यवस्थित है, उच्चारण के क्रम में रखे गए हैं। कंठ्य वर्ग को पहले रखा गया है क ख ग घ अंग, फिर तालव्य वर्ण को रखा गया है च छ ज झ। स्पर्श व्यंजनों के बाद अंतस्थ व्यंजन को रखा गया है य र ल व, और इनमें भी क्रम है, एक अल्पप्राण एक महाप्राण, फिर एक अल्पप्राण एक महाप्राण, और अंत में पांचवें नंबर पर नासिक व्यंजन है। चार निरनुनासिक क ख ग घ बिना नाक के उच्चारित, पांचवें नंबर पर पंचमाक्षर नासिक है। इसलिए देवनागरी लिपि की वर्णमाला व्यवस्थित है। दूसरी बात क्या वैज्ञानिक है इसमें? शिरोरेखा है। शिरोरेखा का अर्थ होता है हेडलाइन, जैसे राम घर जाता है। शिरोरेखा से देवनागरी लिपि न केवल सुंदर दिखती है बल्कि इसके शब्दों का, वर्णों का उच्चारण स्पष्ट होता है। शब्दों में अंतर किया जा सकता है, वाक्यों में अंतर किया जा सकता है और लिपि में सुंदरता आती है। तीसरी बात कि देवनागरी लिपि अक्षरात्मक लिपि है। इसका क्या मतलब? जब हम कई वर्णों को एक साथ जोड़ दें तो उसे अक्षर कहते हैं। कैसे? अब देखिए, र है, इसमें एक अ जोड़ा तो रा हो गया, है ना। ऐसे ही आधा म में अ जोड़ें तो म हो गया, इसमें अ जोड़ें तो मा हो गया। अब ये रामा।
रोमन में या अन्य लिपियों में लिखेंगे तो इसी रामा को लिखने में आर ए एम ए चार वर्ण लगे। रोमन वर्णात्मक लिपि है, लेकिन देवनागरी लिपि अक्षरात्मक लिपि है। अक्षरात्मक लिपि को लिखने में कम समय लगता है। और एक बड़ी बात यह है कि इस लिपि में कई ऐसे वर्ण हैं, इस लिपि में कई ऐसे वर्ण हैं जो संयुक्त वर्ण हैं। कैसे? छ, त्र, ज्ञ। अब ये छ, क, श और अ के मेल से बनता है, समझिए, यानी आधा क और पूरा श। ऐसे ही त्र, त और र के मेल से बनता है, आधा त पूरा र, ज्ञ आधा ज और ञ के मेल से। अन्य लिपियों में जैसे क्षत्रिय लिखना हो तो देखिए ये देवनागरी लिपि में क्षत्रिय मात्र तीन अक्षरों में लिख दिया, लेकिन अगर रोमन में लिखना हो तो K S H A T R I Y A, तिगुना वर्ण लग गए। इसलिए देवनागरी लिपि अक्षरात्मक है, इसे कम समय में लिखा जा सकता है। यह लिपि समय, स्थान और मेहनत को बचाती है, है ना। ये टाइम टेकिंग नहीं है, इसमें क्षिप्रता है, लाघवता है, इसे जल्दी लिख सकते हैं, शॉर्टकट में लिख सकते हैं। करेक्ट है। इसी में और दो तीन बातें जोड़ दीजिए। चौथी बात, इसमें मूक वर्ण की समस्या नहीं होती, अन्य लिपियों में यह समस्या पाई जाती है। पांचवी विशेषता, प्रत्येक वर्ण की एक निश्चित ध्वनि है तथा प्रत्येक ध्वनि के लिए इस लिपि में वर्ण है। इसीलिए जो लिखते हैं वो पढ़ते हैं और जो मुंह से बोलते हैं वो लिखते हैं। बाकी लिपियों में ऐसी व्यवस्था नहीं है। करेक्ट है। इस लिपि में वैज्ञानिकता की एक और वजह है। इस लिपि को लिखना, अभ्यास करना बहुत आसान है। एक पड़ी रेखा, एक खड़ी रेखा, एक आड़ी रेखा, एक अर्धवृत्त और एक बिंदी, इनके अभ्यास से पूरी लिपि को हम लिख सकते हैं। कैसे? देखिए, एक पड़ी रेखा, एक आड़ी रेखा, एक और आड़ी रेखा, एक खड़ी रेखा, अर्धवृत्त ख, है ना।
जैसे एक अर्धवृत्त, एक खड़ी रेखा, एक पड़ी रेखा, एक आड़ी रेखा, फिर एक पड़ी रेखा। इसीलिए बचपन में हम लोगों को इस लिपि को सीखने के लिए कई क्षेत्रीय उपायों के द्वारा सिखाया गया था। बड़ा ही मनोरंजन प्रधान ये उपाय थे, रुचिकर उपाय थे। कैसे? जैसे देखिए, दादाजी की उल्टी छड़ी, एक डंडा ऊपर डंडा ग, है ना। ऐसे ही कुछ लोग सिखाते थे, मुर्गी का आधा अंडा, बीच में डंडा, बकरी की पूंछ ऊपर डंडा क। तो इस लिपि की वैज्ञानिकता इस अर्थ में है क्योंकि लिपि को सीखना, अभ्यास करना बहुत सहज है। लिपि में जो वर्ण है उससे एक निश्चित ध्वनि निकलती है तथा प्रत्येक ध्वनि के लिए एक वर्ण है, अर्थात लिपि में जो हम बोलते हैं वही लिखते हैं और जो लिखा जाता है उसे वैसे ही पढ़ते हैं। अन्य लिपियों में ऐसी वैज्ञानिकता नहीं है। इसमें साइलेंट वर्ण की समस्या नहीं है, इसलिए उच्चारण एकदम मानक है। और क्या कहेंगे, ये जो लिपि है वो कैसी है, इसमें शिरोरेखा है, इस वजह से इसमें सौंदर्य है। ये लिपि अक्षरात्मक है, इसमें जो वर्ण व्यवस्था है वो पूरी तरह से एक निश्चित क्रम में है। तो पहले भाग में भूमिका, वैज्ञानिक लिपि किसे कहते हैं, जो पढ़ने में सहज हो, जिसमें मूक वर्ण ना हो, कम समय में लिखा जाए, है या ना, अभ्यास सहज हो। और फिर ये पांच छह बातें दिखा दीजिए तो आपका ये प्रश्न तैयार हो गया, देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता पर चर्चा करें। करेक्ट है दोस्तों। अब पहले प्रश्न का आइए देखते हैं पांचवा यानी ई खंड, है ना। पहले प्रश्न का सब प्रश्न संख्या पांच, उप प्रश्न संख्या पांच, पूर्वी हिंदी और पश्चिमी हिंदी का अंतर। कुछ लोगों को लगता है कि भाषा विज्ञान रटने की चीज़ है। मैं कहता हूँ भाषा विज्ञान से अधिक सहज कोई चीज़ नहीं है। पूर्वी हिंदी और पश्चिमी हिंदी का जब आप अंतर करते हैं तो हिंदी की पांच प्रमुख उपभाषाएं हैं, बिहारी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी। पूर्वी हिंदी का जन्म किससे हुआ? अर्धमागधी अपभ्रंश से। और पश्चिमी हिंदी का जन्म किससे हुआ? शौरसेनी अपभ्रंश से। तो एक तो यही अंतर हो गया। दोस्तों, यदि ये दोनों उपभाषाएं हैं तो इनकी बोलियां भी होंगी। पूर्वी हिंदी की कुछ प्रमुख बोलियां हैं अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, नाम सुना होगा। और पश्चिमी हिंदी की पांच प्रमुख बोलियां हैं, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी, खड़ी बोली और हरियाणी। खड़ी बोली और हरियाणी। अब कुछ चीज़ें बहुत आसान हैं। पूर्वी हिंदी में संज्ञा के तीन रूप देखे गए। कितने रूप? तीन रूप। कैसे? कुत्ता, कुतवा, कुतौना, मास्टर, मास्टरवा, मास्टरौना, हाथी, हथवा, हथौना, सामान्य दीर्घ और दीर्घतर। सामान्य, दीर्घ और दीर्घतर, ये संज्ञा के तीन रूप पूर्वी हिंदी में देखे गए। जबकि पश्चिमी हिंदी में संज्ञा के सिर्फ सामान्य रूप देखे गए। वहाँ हाथी, घोड़ा, मास्टर, साइकिल, ग्लास, पानी, पश्चिमी हिंदी। लेकिन पूर्वी हिंदी में मास्टर से मास्टरवा भी, साइकिल से साइकिलिया भी, किताब से कितबिया, पानी से पनिया, नाक से नकिया, आँख से अखिया, है ना, कपार से कपरवा, समझ रहे हैं, मुंह से मुहवा, हाथ से हथवा, दांत से दंतवा। इसलिए पश्चिमी हिंदी में संज्ञा के सिर्फ सामान्य रूप, पूर्वी हिंदी में संज्ञा के सामान्य दीर्घ दीर्घतर रूप। करेक्ट है। ऐसे ही दोस्तों पूर्वी हिंदी में विशेषण अविकारी देखे गए। अविकारी विशेषण का क्या अर्थ होता है? जो किसी भी लिंग वचन में ना बदले, लड़का हो या लड़की हो या लड़के हो, पुल्लिंग हो स्त्रीलिंग हो बहुवचन। लड़का छोट, लड़किया छोट, सारे लड़िखन छोट, गोर सांवर, समझिए। लेकिन जो पश्चिमी हिंदी है, पश्चिमी हिंदी के विशेषण पूरी तरह विकारी देखे गए। कैसे? छोटा, छोटी, छोटे, कारा कारी कारे, गोरा गोरी गोरे, पीला पीली पीले या पीरा पीरी पीरे, कहीं कहीं ओकार बहुल भी, जैसे ब्रजभाषा पीरो कारो सांवरो गोरो, है ना। अब अन्य अगर अंतर दिखाने का मन करे तो दिखा सकते हैं कि पूर्वी हिंदी में ण ध्वनि न में बदल जाती है, जैसे रावण से रावण, कारण से कारण, समझिएगा। जबकि पश्चिमी हिंदी में न ध्वनि अण में बदल जाती है। पानी नहीं पानी, पानी नहीं पानी, जाना नहीं हरियाणी में हरियाणी का प्रयोग करेंगे, कौरवी का प्रयोग करेंगे तो जाना नहीं जाना है, लेना देना, खाना पीना, आना जाना। नहीं बात समझ में आई? ऐसे ही अन्य रूपों पर भी चर्चा करें तो पूर्वी हिंदी उकार और अकार बहुल है, अंत में उ और अस्वर, जैसे जात, पढ़त, खात, पियत। लेकिन पश्चिमी हिंदी के अंत में आकार बहुल या ओकार बहुल। ब्रजभाषा है तो आयो गयो आयो, और खड़ी बोली हरियाणी है तो आरिया जारिया, आता जाता, खाता, खाऊंगा पीऊंगा। तो ये प्रश्न हुआ पूर्वी और पश्चिमी हिंदी का अंतर। अन्य भी अंतर हैं, जैसे पूर्वी हिंदी में महाप्राण ध्वनि का स्पष्ट उच्चारण होता है, हाथ, भाभी, चाभी, समझिएगा। लेकिन पश्चिमी हिंदी में महाप्राण ध्वनि अल्पप्राण में बदल जाती है। कैसे भाई? आप कई शब्दों में हाथ नहीं हाथ, हाथ नहीं हाथ, ऐसे ही चाबी नहीं चाबी, भाभी नहीं भाभी, ठीक है, धंधा नहीं धंधा, मुझ नहीं मुझको, तुझको। तो कई अंतर हैं, आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे पूर्वी हिंदी में ड़ ध्वनि र में बदल जाती है, उत्क्षिप्त ध्वनि र में, ड़ से र। लेकिन पश्चिमी हिंदी में ड़ और अढ़ ध्वनियाँ मूर्धन्य ध्वनि में बदलती हैं, ड़ से ड, पेड़ा नहीं पेड़ा, है ना, साण नहीं सांड, टेढ़ा मेढ़ा नहीं टेढ़ा मेढ़ा। ये कई अंतर हैं, इनका प्रयोग आप कर सकते हैं। पहले प्रश्न के बाद ये जो दूसरा प्रश्न है, अब यहाँ से देखिए, ये पहले प्रश्न के पांच उप प्रश्न थे टिप्पणी के, तो दस दस के आए। अब जो दूसरा प्रश्न है इसके भी कई रूप हैं, ए बी सी। यहाँ देखिए, दूसरा का ए है, दूसरा का बी है, दूसरा का सी है। अंकों के लिहाज से देखेंगे तो अब ये प्रश्न तीन खंड में है। पहला, दूसरा का जो ए है वो बीस का, बी और सी पंद्रह पंद्रह नंबर का। तो दोस्तों इनके लिखने का थोड़ा अप्रोच बदलेगा। प्रश्न है साहित्यिक भाषा के रूप में ब्रज के विकास में मध्यकालीन कृष्ण भक्त कवियों की चर्चा करें। अब ये जो प्रश्न है इसकी प्रकृति समझिए। इसमें देखा जाए तो दो तरह के प्रश्न हैं।
एक तो मध्यकालीन कृष्ण भक्त कवि, अगर इस बात को आप समझें तो मध्यकालीन कृष्ण भक्त कवि कहने का अर्थ होता है कि भक्ति काल के कवि, और भक्ति काल में जो कृष्ण भक्त कवि हैं उनकी दो धाराएं रही हैं, यानी कृष्ण भक्त कवियों को दो शाखाओं में बांटा गया। आपने पढ़ा होगा सांप्रदायिक, कृष्ण भक्ति धारा के सांप्रदायिक कवि और गैर सांप्रदायिक कवि, सांप्रदायिक और गैर सांप्रदायिक कवि। इसका मतलब क्या होता है समझिएगा। सांप्रदायिक कवि किसी संप्रदाय में दीक्षित थे, जैसे वल्लभ संप्रदाय में या रुद्र संप्रदाय में आपने नाम सुना होगा, या पुष्टि मार्ग से जुड़े। तो पुष्टि मार्ग से जुड़े आठ कवि, आपने नाम सुना होगा कुंभनदास, कृष्णदास, सूरदास, परमानंद दास, नंददास, चतुर्भुज दास, गोविंद स्वामी, छित स्वामी। जो गैर सांप्रदायिक कवि थे वो किसी संप्रदाय में दीक्षा नहीं लिए थे। कौन-कौन? जैसे मीरा और रसखान। तो एक तो प्रश्न ये हुआ कि मध्यकालीन कृष्ण भक्त कवियों का योगदान, और दूसरा प्रश्न है ब्रजभाषा, साहित्यिक भाषा के रूप में ब्रज के विकास में। तो अगर आप इस बात को समझ पा रहे हैं तो इसका एक मतलब है। क्या मतलब है कि ब्रजभाषा का तीन चरणों में विकास हुआ। आरंभिक चरण में ब्रजभाषा का विकास, मध्य चरण में ब्रजभाषा का साहित्यिक विकास, और आधुनिक चरण में, आधुनिक चरण यानी आधुनिक काल में हम लोग देखते हैं भारतेंदु युग और नवजागरण परक चेतना से जो साहित्यिक ब्रजभाषा जुड़ी। मध्यकालीन साहित्य का अर्थ ही होता है भक्ति और रीतिकालीन साहित्य। लेकिन रीतिकाल के साहित्यकारों को कृष्ण भक्त कवियों में नहीं रखा गया, इसीलिए यहाँ सिर्फ ब्रजभाषा का विकास भक्ति काल से जोड़कर देखा गया। मध्यकालीन ब्रजभाषा का यानी भक्ति काल में ब्रजभाषा का विकास किसके द्वारा? कृष्ण भक्त कवियों के द्वारा। बात को समझिएगा, कितना आसान प्रश्न है।
अब इन सब की चर्चा कीजिए कि मीरा रसखान ने, पुष्टि मार्ग के कवियों ने किस प्रकार ब्रजभाषा के विकास में भूमिका निभाई। सूरदास के विषय में यह कहा गया, सूरदास के विषय में यह कहा गया कि सूरदास ने परंपरा से चली आ रही ब्रजभाषा का, सूरदास ने परंपरा से चली आ रही लोक बोली का साहित्यिक भाषा के रूप में प्रसार किया और फिर इसे जन जन की बोली के रूप में स्थापित किया। किसने? सूरदास ने। ऐसे ही अष्टछाप के अन्य कवियों ने, पुष्टि मार्ग से जुड़े कवियों ने कृष्ण भक्ति धारा और ब्रजभाषा को एक दूसरे का पूरक बना दिया। मीरा राजस्थान की थी, लेकिन राजस्थान की होकर के भी उन्होंने ब्रजभाषा को साहित्यिक भाषा के तौर पर इस्तेमाल किया और यहीं से आगे चल कर के ब्रजभाषा इतनी प्रसारित हुई, इतनी विकसित हुई कि भिखारी दास जैसे लोगों को लिखना पड़ा कि ब्रजभाषा हेत ब्रजवास ही न अनुमानव, ऐसे ऐसे कविन की बानी ही सो जानिए। कि ब्रजभाषा के लिए ब्रजवास जाने की ज़रूरत नहीं, कवियों की वाणी से ही आप इसे सीख समझ सकते हैं, कहीं भी सीख सकते हैं। तो ब्रजभाषा के विकास में मध्यकालीन कृष्ण भक्त कवियों ने न केवल इस परंपरा से चली आ रही बोली को साहित्यिक भाषा बनाया, बल्कि जन जन की भाषा के रूप में स्थापित किया। इतना ही नहीं, कृष्ण भक्त धारा की सरसता और ब्रजभाषा की मधुरता ने एक दूसरे के लिए पूरक का काम किया और एक दूसरे को प्रसारित किया। कृष्ण भक्ति धारा भी प्रसारित हुई, ब्रजभाषा भी प्रसारित हुई। तो ये प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या दूसरा का ए, जो 20 अंक का पूछा गया है। करेक्ट है। आप इनमें आठों कवियों की चर्चा कर सकते हैं, इनकी चर्चा कर सकते हैं, ब्रजभाषा के स्वरूप पर चर्चा कर सकते हैं, मध्यकालीन भक्तिकालीन साहित्य की चर्चा कर सकते हैं कि जो भक्तिकालीन साहित्य है उसकी आधार भाषा ब्रजभाषा थी, अवधी और ब्रजभाषा। ब्रजभाषा अखिल भारतीय विस्तार से जुड़ गई कृष्ण भक्त कवियों के प्रसार के द्वारा।
अगले प्रश्न पर विचार करें। अगला प्रश्न दो का बी है, जो पंद्रह अंक का पूछा गया है। स्वाधीनता आंदोलन की संघर्ष भाषा के रूप में हिंदी की प्रतिष्ठा। देखिए, जब आप स्वाधीनता आंदोलन की बात करते हैं तो स्वाधीनता आंदोलन का अर्थ होता है उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी। अब स्वाधीनता आंदोलन में खड़ी बोली हिंदी का या संघर्ष भाषा या यूँ कहें संपर्क भाषा, स्वाधीनता आंदोलन में जो संघर्ष हम लड़ रहे थे, आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे, उसके लिए ज़रूरत ये थी कि पूरे राष्ट्र को एक किया जाए, यानी सामाजिक एकता से ही राष्ट्रीय एकता विकसित हो सकती थी और राष्ट्रीय एकता का अर्थ नवजागरण परक चेतना। अब इसमें कई चीजें शामिल थीं। कैसे? देखिए, एक तो साहित्य की भूमिका, साहित्यकारों की भूमिका। तो साहित्यकार की भूमिका में भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, इसकी भूमिका किस प्रकार भारतेंदु युग में भारतेंदु जी जैसे, प्रताप नारायण मिश्र जी जैसे रचनाकारों ने नारा दिया। भारतेंदु जी कहते हैं, निज भाषा उन्नति अहो सब उन्नति को मूल। प्रताप नारायण मिश्र का नारा था, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, चाहो जो निज साचहूँ कल्याण, सब मिलके भारत संतान, जपो निरंतर एक जुबान, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान। भारतेंदु युग के रचनाकारों ने सामाजिक एकता तथा राष्ट्रीय एकता के लिए खड़ी बोली को अपनाया। और द्विवेदी युग में तो और भी बड़ी बात हुई, गद्य और पद्य दोनों के लिए एकमात्र खड़ी बोली का प्रयोग किया गया। साहित्यकारों के अलावा कई संस्थाएँ थीं, नागरी प्रचारिणी सभा, कविता वर्धिनी सभा, अगर आपने नाम सुना हो, सरस्वती पत्रिका, इस प्रकार के प्रेस ने, समाचार पत्रों ने भारतेंदु युग से लेकर के द्विवेदी युग और वहाँ से आगे छायावाद तक के समाचार पत्रों ने, कई समाचार पत्र, जैसे आपने नाम सुना होगा हरिश्चंद्र चंद्रिका, हरिश्चंद्र मैगजीन, आनंद कादम्बिनी, ब्राह्मण, हिंदी प्रदीप, नीरद नागरी, तो ये समाचार पत्र भी खड़ी बोली का प्रसार कर रहे थे। इसके अलावा अगर आप देखें तो राष्ट्रनेता, राष्ट्रनेता में गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, अरविंद घोष, ये सभी राष्ट्रनेता मान रहे थे यदि राष्ट्रीय एकता की कल्पना कर रहे हैं हम तो उसके लिए एक राष्ट्रभाषा चाहिए। गांधी का तर्क था कि मुट्ठी भर अंग्रेजी जानने वालों को यदि स्वराज चाहिए तब तो फिर राष्ट्रभाषा कुछ भी हो, किंतु यदि स्वराज भूखे नंगे करोड़ों हिंदुस्तानियों को चाहिए तो निश्चित तौर पर राष्ट्रभाषा हिंदी ही होगी, क्योंकि मेरे लिए राष्ट्रभाषा का प्रश्न या स्वराज का प्रश्न अलग नहीं बल्कि एक ही है। तो राष्ट्रनेता हूँ, साहित्यिक आंदोलन हूँ, साहित्यकार हूँ, स्वाधीनता आंदोलन के दौरान इन सब ने खड़ी बोली को स्थापित करने की कोशिश की, क्योंकि ये मानते थे कि खड़ी बोली बृहत भारत की या अखिल भारत की संपर्क भाषा थी। अखिल भारत की संपर्क या यूँ कहें कि बृहद क्षेत्र की भाषा थी। ऐसे में इसे राष्ट्रभाषा के रूप में स्थापित करने की कोशिश की गई। हालांकि हिंदी आज भी राष्ट्रभाषा नहीं है, लेकिन संपर्क भाषा बन कर के आई। स्वाधीनता आंदोलन के संघर्ष को और बढ़ाने के लिए, विकसित करने के लिए यह भाषा कारगर बन कर के आई। कई लोगों का योगदान, साहित्यकारों का, समाचार पत्रों का, साहित्यिक आंदोलनों का, राष्ट्रीय नेताओं का, कई विचारकों का। अब जैसे अरविंद घोष ने कहा था कि मेरे लिए भारत बंधुत्व का अर्थ ही है एक भाषा। इसी बात को रविंद्रनाथ टैगोर ने भी कहा कि जो भी देश बंधु होगा, भारत का बंधु होगा, वह भारत की भाषा को अपना मानेगा, हिंदी को अपना मानेगा। और इसीलिए कहा जाता है कि बंगाल के नेताओं का भी खड़ी बोली के विकास में योगदान रहा है। तो ये प्रश्न है, जरा इसको देखिए। स्वाधीनता आंदोलन की संपर्क या संघर्ष भाषा के रूप में हिंदी की प्रतिष्ठा पंद्रह नंबर पर। अगला प्रश्न लेते हैं हम लोग, दूसरे का सी, फॉन्ट एवं लिपि के व्यामोह में। ये थोड़ा सा भटकाने के लिए प्रश्न दे दिया गया, आप डरिएगा मत। फॉन्ट कहते हैं स्टाइल ऑफ वर्णमाला या वर्णों या अक्षरों के आकार, प्रकार, स्टाइल को फॉन्ट कहते हैं। और लिपि आप समझ रहे हैं, हिंदी की लिपि देवनागरी है, हिंदी भाषा है उसकी लिपि देवनागरी है। सीधा सीधा प्रश्न पूछा है वैशिष्ट्य यानी विशिष्टता, विशेषता। तो लिपि के स्तर पर देवनागरी की क्या विशेषताएं हैं? देखिए ये पहले भी पूछा हुआ है। देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता, टिप्पणी में जो वैज्ञानिकता है वास्तव में वही विशेषता है। थोड़ा विस्तार से लिखिए, पंद्रह नंबर का है। पहली बात, देवनागरी लिपि की वर्णमाला वैज्ञानिक है, ये इसकी पहली विशेषता है, वैज्ञानिक यानी व्यवस्थित है। दूसरी बात, इस लिपि में पढ़ना सहज है। क्यों? क्योंकि ध्वनि और वर्ण के बीच तालमेल है। कैसा तालमेल? प्रत्येक ध्वनि के लिए एक स्वतंत्र वर्ण है तथा सभी वर्णों से स्वतंत्र ध्वनियां निकलती हैं। इसलिए जो लिखा जाता है वैसा ही पढ़ा जाता है, जैसा बोला जाता है वैसा लिखा जाता है। चौथी विशेषता अक्षरात्मक लिपि है। कैसी लिपि है? अक्षरात्मक है। अक्षरात्मक का अर्थ कम समय में हम इसे लिख सकते हैं, कई वर्णों को मिला दें तो उसे अक्षरात्मक लिपि कहते हैं। क्या कहते हैं? अक्षरात्मक लिपि के कारण एक बहुत बड़ी विशेषता है कि इस लिपि में क्षिप्रता आती है, लाघवता आती है। कम समय में और जल्दी हम इस लिपि को लिख सकते हैं। दोस्तों, पांचवी विशेषता के तौर पर बताएं कि इसमें शिरोरेखा का प्रयोग है। शिरोरेखा के प्रयोग के कारण इस लिपि को हम सुंदर रूप में लिख सकते हैं, साथ ही वर्णों, शब्दों और वाक्यों का भेद स्पष्ट कर सकते हैं। छठी विशेषता के रूप में बताएं कि इस लिपि का अभ्यास अत्यंत सहज है। इस लिपि का अभ्यास अत्यंत सहज है। क्यों? बताया था आपको कि एक खड़ी रेखा, एक खड़ी रेखा, एक पड़ी रेखा, एक आड़ी या तिर्यक रेखा, अर्धवृत्त और बिंदी, इन प्रतीकों के माध्यम से इसके सभी वर्णों को लिख सकते हैं। इसके अलावा इसकी एक सबसे बड़ी विशेषता है, सातवीं विशेषता, कि इसमें मूक वर्ण या साइलेंट लेटर जैसी समस्या नहीं होती।
इस वजह से लेखन और उच्चारण के बीच एक रूपता पाई जाती है। जैसा लेखन वैसा उच्चारण, जैसा लेखन वैसा उच्चारण। यही वजह है, एक आठवीं बात लिख दीजिएगा इसमें, यही वजह है कि अन्य लिपियों, क्योंकि फॉन्ट और लिपि के व्यामोह पूछा है, अन्य लिपियों चाहे वो रोमन हो चाहे अरबी फारसी लिपि, उनकी तुलना में इस लिपि में अधिक वैज्ञानिकता है। यह लिपि आदर्श लिपि है। अन्य लिपियों की अपेक्षा इस लिपि का अभ्यास सहज है। इस लिपि में विस्मृत करने जैसी चीज़ें कम होती हैं। इस लिपि को किशोरावस्था से ही हम बहुत आसानी से सीख जाते हैं। शब्दों के बीच इसमें स्पष्ट भेद किया जा सकता है क्योंकि इसके सभी वर्ण स्वतंत्र हैं। जैसे आप दिखा सकते हैं, जैसे दिखा सकते हैं कि तालव्य श अलग है, मूर्धन्य श अलग है, दंत्य स अलग है। इसीलिए कोश, ये कोश और ये कोश, ये दूरी है। ये राजकोष भौतिक खजाना के लिए है और ये सांस्कृतिक जैसे ज्ञान कोश, शब्दकोश। करेक्ट है। तो देवनागरी लिपि अन्य लिपियों से कई अर्थों में वैज्ञानिक है, यही इसके विशिष्ट पहलू हैं। इसीलिए प्रश्न पूछा इसके वैशिष्ट्य को निर्धारित करें, इसकी विशेषता को बताएं, तो ये दो का सी। दोस्तों प्रश्न संख्या तीन के ए पर विचार करें। अब देखिए एक ही प्रश्न को दो बार पूछ रहा है, तीन बार। एक बार देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता पूछा और एक बार देवनागरी लिपि की विशेषता पूछ लिया। अब फिर देखिए, स्वाधीनता आंदोलन के दौरान खड़ी बोली की प्रतिष्ठा पूछा और इसे ही 19वीं सदी में खड़ी बोली के साहित्यिक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने के दौरान प्रमुख चुनौतियां। प्रश्न वही है लेकिन इस बार चुनौतियों को पूछ लिया है। क्या चुनौतियां रही होंगी? देखिए सबसे बड़ी बात कि हम खड़ी बोली और गद्य का विकास चाह रहे थे 19वीं शताब्दी में। खड़ी बोली एवं गद्य का विकास किसके लिए? तो राष्ट्रीय जागरण के लिए। किसके लिए? राष्ट्रीय जागरण के लिए, नवजागरण परक चेतना के लिए। ये हमारा उद्देश्य था। इस उद्देश्य से हम खड़ी बोली का विकास चाह रहे थे, गद्य का विकास चाह रहे थे। अब एक बात समझने लायक ही कि 19वीं शताब्दी कहने का क्या अर्थ है। 19वीं शताब्दी जब हम कहते हैं तो उसका दो वर्ग विभाजित किया जा सकता है। 19वीं शताब्दी का पूर्वार्ध, पूर्वार्ध का अर्थ होता है 1800 से 1850 यानी फोर्ट विलियम कॉलेज और उसके भाषा मुंशी विलियम गिलक्राइस्ट महोदय और भाषा मुंशी जैसे सदल लाल मिश्र, लल्लू लाल जी और बाहरी और भी थे, जैसे चारों के नाम जानते होंगे आप लोग, लल्लू लाल जी, सदा सुखलाल निया जी। तो फोर्ट विलियम कॉलेज ने भी खड़ी बोली का विकास किया और 19वीं शताब्दी का जो उत्तरार्ध है वो जुड़ जाता है भारतेंदु युग से। अब भारतेंदु युग के विषय में आप बहुत अच्छी तरह ये बात जानते हैं कि भारतेंदु युग में खड़ी बोली हिंदी गद्य भाषा के तौर पर प्रयुक्त हुई। अब भी ब्रजभाषा कविता या पद्य के लिए प्रयुक्त हो रही थी। तो सबसे बड़ी दो चुनौती, पहली चुनौती कि एक तो हम औपनिवेशिक पराधीन थे और औपनिवेशिक सत्ता ने फोर्ट विलियम कॉलेज के द्वारा अपने लाभ के लिए खड़ी बोली हिंदी का विकास करना शुरू किया। इसका मतलब है कि औपनिवेशिक सत्ता की एक नीति थी, फूट डालो राज करो। तो जो पहली चुनौती है, खूब ध्यान से सुनिएगा, पहली चुनौती थी कि अंग्रेजों ने भाषाई आधार पर हिंदुस्तान को बांटा था, बंगाल वगैरह का विभाजन। और फोर्ट विलियम कॉलेज में जो विलियम गिलक्राइस्ट थे उनका भी दृष्टिकोण ऐसा ही था। खड़ी बोली का विकास तो ये कर रहे थे, कई अनुवाद कार्य करा रहे थे, लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या थी कि इन्होंने हिंदी और उर्दू के विवाद को जन्म दिया। इन्होंने हिंदी को गंवारू भाषा कहा और उर्दू को कोर्ट ऑफ हाई स्टाइल कहा। तो पहली चुनौती कि हिंदी उर्दू का विवाद बढ़ रहा था। दूसरी चुनौती भाषाई आधार पर विभाजन था। उससे भी बड़ी चुनौती भारतेंदु युग में ब्रजभाषा पहले से स्थापित थी और ब्रजभाषा को प्रतिस्थापित करके खड़ी बोली का प्रयोग करना। भारतेंदु जी कहते हैं देखो कैसी भौंडी भाषा बन गई, कैसी भौंडी कविता बन गई। भारतेंदु जी खड़ी बोली में कविता लिख करके खुद कहते हैं कि कविता के लिए ब्रजभाषा सही नहीं है।
सॉरी, गद्य के लिए खड़ी बोली तो ठीक है, लेकिन कविता के लिए खड़ी बोली सही नहीं है। खड़ी बोली में कविता भौंडी बनती है। माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों। अब इसका एक मतलब हुआ कि स्वयं भारतेंदु जी खड़ी बोली के पक्षधर थे, लेकिन कहते थे गद्य का प्रसार हो, गद्य की भाषा खड़ी बोली हो। और इसीलिए भारतेंदु जी एक बात कहते भी हैं कि हिंदी नए चाल में चली, कालचक्र की भूमिका में। भारतेंदु जी मानते थे कि गद्य की विधाओं के लिए खड़ी बोली हो, कविता के लिए खड़ी बोली ना हो। तो पहली चुनौती औपनिवेशिक पराधीनता के दौरान भाषाई विवाद, खड़ी बोली के विकास की पहली चुनौती औपनिवेशिक शोषण के दौरान भाषाई विवाद, हिंदी उर्दू विवाद। दूसरी चुनौती, ब्रजभाषा पहले से कविता की भाषा के रूप में स्थापित थी, पद्य भाषा, ऐसे में खड़ी बोली का प्रसार चुनौतीपूर्ण था। एक तीसरी बड़ी चुनौती थी, इस बात को समझिए, तीसरी चुनौती थी कि हिंदी बोलियों का समुदाय है, किस बोली को आधार और संपर्क भाषा के रूप में चुना जाए, ये एक भारी समस्या थी। एक चौथी बड़ी चुनौती थी दोस्तों, हिंदी या खड़ी बोली हिंदी के तीन रूपों का प्रयोग देखा गया। जो पहला रूप था वो तत्समनिष्ठ, दूसरा तद्भव और देशजनिष्ठ, और तीसरा उर्दूनिष्ठ। आपने सुना होगा कि तत्सम तद्भव देशज के निकट हिंदी को हिंदवी कहा गया और उर्दू अरबी फारसी के निकट हिंदी को हिंदुस्तानी कहा गया। खड़ी बोली हिंदी के किस रूप का प्रसार किया जाए, ये एक भारी चुनौती थी। एक पांचवी चुनौती थी अहिंदी भाषी राज्य। हालांकि अहिंदी भाषी क्षेत्र के लोगों ने ही हिंदी के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई। खड़ी बोली हिंदी का जो आंदोलन चला तो इसमें भूदेव मुखर्जी, अयोध्या प्रसाद खत्री, देखिए ये अहिंदी भाषी क्षेत्र के लोग, बंगाल के बहुत सारे साहित्यकार थे, राष्ट्रनेता थे, गुजरात के थे, महाराष्ट्र के थे, दक्षिण भारत के थे। इनफैक्ट राजभाषा आयोग का फॉर्मूला मुंशी और आयंगर फार्मूले पे ही बना।
तो हिंदी भाषी क्षेत्र के लोगों ने इस आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन बहुत से लोग थे जिसे आप सामान्य जनता कहें, उन तक हिंदी को कैसे पहुंचाई जाए, क्योंकि जो 19वीं शताब्दी है उसमें गद्य और खड़ी बोली की आवश्यकता पड़ी ताकि राष्ट्र को, समाज को एक किया जा सके, साहित्य के माध्यम से नवजागरण का प्रसार किया जा सके। लेकिन ये चुनौतियाँ सामने थी। तो प्रश्न देखिए, 19वीं शताब्दी में खड़ी बोली को साहित्यिक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने के क्षेत्र में क्या-क्या चुनौतियाँ थीं। हिंदी बोलियों का समुदाय है, अलग-अलग क्षेत्र के लोग अलग-अलग बोलियों को समझते थे। पहले से साहित्य में अवधी, ब्रज, भोजपुरी जैसी कई बोलियां साहित्यिक भाषा के रूप में स्थापित थीं। अब किसका प्रयोग किया जाए? पूर्वी बोलियां थीं, पश्चिमी बोलियां थीं, राजस्थानी बोलियां थीं, तो ये भी चुनौतियां थीं। दोस्तों, तीसरा का जो बी है, अपभ्रंश की व्याकरणिक विशेषता। देखिए, टिप्पणी में आरंभिक हिंदी की विशेषता पूछी गई। अब ये प्रश्न पंद्रह नंबर का है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी उत्तर को लिखिए तो उसके तीन भाग बनाइए। भाग एक में भूमिका बनाएं, थोड़ा बता दें अपभ्रंश क्या है। प्राकृत जब साहित्यिक और परिनिष्ठित भाषा बनी तो उसके विकृत सहज रूप से अपभ्रंश का जन्म हुआ। कई विद्वानों ने, भाषाविदों ने अपभ्रंश की अलग-अलग परिभाषा दी। पाणिनि पतंजलि ने माना कि संस्कृत के शुद्ध शब्द जन सामान्य में विकृत होते गए, अशुद्ध और असाधु बने, इसी से अपभ्रंश का जन्म हुआ। नामवर सिंह वगैरह ने भी माना। तो भाग एक में भूमिका में परिचय दे दें। भाग दो में कोशिश करें कि बताएं कि किसी भी भाषा की विशेषता को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। ध्वनिगत विशेषता, व्याकरणगत विशेषता और शब्दगत विशेषता। और इसके बाद आप ये कोशिश करें कि सब में तीन तीन चार चार पॉइंट लिख दें। तीन तीन भी लिख देंगे तो आपका उत्तर जो है वो ठोस या संतुलित हो जाएगा। कोशिश करें, बताइए कि अपभ्रंश की काल सीमा, अपभ्रंश की काल सीमा 500 से 1000 ईस्वी तक की रही है। अपभ्रंश के कई भेद किए गए, मागधी अपभ्रंश, अर्धमागधी अपभ्रंश, शौरसेनी अपभ्रंश, खस अपभ्रंश, ब्राचड़ अपभ्रंश बता सकते हैं, राजस्थानी अपभ्रंश। इसे बताने के बाद आप बताएं कि अपभ्रंश में री स्वर ध्वनि विकृत हुई। फिर बताएं कि अपभ्रंश में ऐ और औ स्वर, अपभ्रंश में ऐ और औ स्वर क्रमशः ऐ तथा औ की तरह परिवर्तित हुए या विकृत हुए। फिर बताएं कि अपभ्रंश में स्वरागम, स्वरलोप, घोषीकरण, अल्पप्राण का महाप्राणीकरण, महाप्राण का ह परिवर्तन, यश्रुति, उपांत्य स्वर जैसी विशेषताएं देखने को मिली। अब याद रखिए ये सब मैथमेटिकल चीज़ें हैं। जब तक इनको आप क्लास में खूब डिटेल में नहीं समझेंगे कि क्या है स्वरागम, क्या है स्वरलोप, क्या है स्वर विपर्यय, क्षतिपूर्ति दीर्घीकरण किसे कहते हैं, घोषीकरण क्या है, अल्पप्राण का महाप्राणीकरण क्या है, महाप्राण का ह परिवर्तन क्या है, यह श्रुति, ये सब मैथमेटिकल है। अब जैसे स्वरागम क्या है, संस्कृत के किसी शब्द में कोई आधा व्यंजन हो, अर्ध व्यंजन, जैसे आधा र, इसमें एक स्वर जुड़ जाए तो आधा र में स्वर जुड़ने से पूरा र, इसलिए शब्द बनता है वरस। लेकिन अन्य ध्वनियां भी बदलती हैं, तो अपभ्रंश में व ध्वनि ब में बदल जाती है, ये स ध्वनि स या ख में, इसीलिए बरस। जैसे वर्षा से बरखा, जैसे पूर्व से पूरब। तो एक एक करके इन विशेषताओं को अगर आप क्लास में देखे हैं, समझे हैं, तो आप बहुत बढ़िया लिख पाएंगे। भाषा विज्ञान पर इसीलिए कम से कम 35 क्लास जरूरी होती है, कविता खंड पर कम से कम 50 क्लास, तभी ये दोनों टेक्निकल खंड हैं और खूब स्कोरिंग है, इनका लाभ ले सकते हैं। इतना बताने के बाद आप कुछ व्याकरण की भी विशेषता बता दें कि अपभ्रंश में किस प्रकार जो संज्ञाएं हैं उनके बहुवचन रूप न और नी प्रत्यय से देखे गए। फिर दर्शाएं कि अपभ्रंश में सर्वनाम के रूप किस प्रकार देखे गए, तो हूँ, अम्ह, मई, अम्हई की तरह देखे गए। फिर दर्शाएं कि अपभ्रंश में परसर्ग के रूप कैसे देखे गए, तो कर्ता के लिए अपभ्रंश में ने परसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ, कर्म के लिए ही परसर्ग आया। ऐसे ही कर्ण के लिए सण, तण, सौ परसर्ग आए। संप्रदान के लिए होंत जैसे परसर्ग आए। अपादान के लिए फिर ऐसे ही होंत होंतऊ या सो सौ जैसे परसर्ग आए। संबंध के लिए केर केरा। इन चीज़ों को रटने की ज़रूरत नहीं, क्लास में एक बार थॉरली समझिएगा, खूब ढंग से लिख पाइएगा। और बहुत से लोग परीक्षा आप लोग दे करके आए हैं और जो लोग नहीं दिए हैं फिर भी देख रहे हैं, कुछ चीज़ें एकदम ऊपर से, कुछ क्या सारी चीज़ें ऊपर से जा रही होंगी, क्योंकि यहाँ मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि ये प्रश्न पूछा क्या गया है। अब यहाँ आपको पूरा उत्तर सिखा पाना समयाभाव की वजह से संभव नहीं है। तो व्याकरण की विशेषता बता दें, अंत में बता दें कि अपभ्रंश की विशेषताओं से ही जो सरल शब्द बनते गए उसी से हिंदी का जन्म हुआ, यानी अपभ्रंश संस्कृत और हिंदी के बीच की कड़ी है। निष्कर्ष लिख देंगे, करेक्ट है। अगला प्रश्न है, देवनागरी लिपि के सुधार हेतु स्वतंत्र भारत में किए गए प्रयत्न। देखिए ये प्रश्न क्या है, देवनागरी का सुधार। अब देवनागरी के सुधार के लिए कई प्रयत्न किए गए, अनगिनत प्रयास किए गए। बात यदि करें हम लोग तो कई छोटे बड़े ऐसे सुधारक रहे हैं दोस्तों जिनकी हम लोग चर्चा कर सकते हैं। करेक्ट है। अब जैसे आपने बाल गंगाधर तिलक का नाम सुना होगा, तिलक फॉन्ट की बात की उन्होंने। आपने शारदा चरण मित्र का नाम सुना होगा, कलकत्ता उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे, उन्होंने भी कई कार्य किए। आपने सुनीति कुमार चटर्जी का नाम सुना होगा, आपने आचार्य काका कालेलकर का नाम सुना होगा, आपने सावरकर बंधुओं का नाम सुना होगा, आपने आचार्य नरेंद्र देव का नाम सुना होगा। इन सब ने सुधार के प्रयास किए। लेकिन प्रश्न है स्वतंत्र भारत में, तो स्वतंत्र भारत में जब चर्चा करें तो आचार्य नरेंद्र देव से शुरू करें। किससे शुरू करें?
आचार्य नरेंद्र देव। और फिर चर्चा करें कि अलग-अलग संस्थाओं के द्वारा, जैसे केंद्रीय हिंदी निदेशालय ने क्या प्रयास किया, जैसे हिंदी विभाग ने क्या प्रयास किया, अलग-अलग साहित्यकारों ने स्वतंत्र भारत में द्विवेदी युग की बात करें तो जब आप द्विवेदी युग में बात करेंगे तो हालांकि द्विवेदी युग में हम स्वतंत्र नहीं हुए थे, 1900 से 1920 तक के काल को द्विवेदी युग का काल कहा गया, लेकिन यहाँ से हिंदी के मानकीकरण और देवनागरी लिपि के सुधार की एक ऐसी प्रक्रिया जन्मी जो आगे भी हम इसको फॉलो करते आए। जैसे व्याकरण के तौर पर कामता प्रसाद गुरु और किशोरी दास वाजपेयी के योगदानों का अब तक हम प्रयोग करते आए हैं, सहारा लेते आए हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने उनका सहयोग लिया था। ऐसे ही देवनागरी लिपि स्वतंत्र भारत की जब हम बात करें तो नरेंद्र देव से बात करें, लेकिन द्विवेदी युग से भी थोड़ा जरूर जोड़ें आप इसे। और बाकी अलग-अलग संस्थाओं की चर्चा करें कि किस प्रकार अ की बारह खड़ी का प्रयोग नहीं होना चाहिए, किस प्रकार शिरोरेखा का प्रयोग करें या न करें, कई तरह के सुझाव थे। संयुक्त वर्णों का प्रयोग किस प्रकार करें या ना करें, वर्णों को संयुक्त करने के लिए ऊपर नीचे का क्रम लाएं या बाएं दाएं का क्रम लाएं, पंचमाक्षर का प्रयोग करें या ना करें, तो कई तरह के सुझाव थे। इस प्रश्न का उत्तर आप आचार्य नरेंद्र देव, केंद्रीय हिंदी निदेशालय, हिंदी विभाग आदि के रूप में कर सकती हैं। मानव संसाधन मंत्रालय के अलग-अलग सुझाव जो आए उनको भी आप देख सकती हैं। तो ये प्रश्न ऐसे लिखिए। दोस्तों, चौथा का जो एक खंड प्रश्न है, प्रश्न चार का ए, वो बीस नंबर का है। बड़ा सीधा सा है, बिना घुमाए पूछा गया है। राजस्थानी की प्रमुख बोलियों, देखिए राजस्थानी हिंदी हिंदी की एक प्रमुख उपभाषा है और इसका जन्म जो हुआ राजस्थानी अपभ्रंश से हुआ। इस उपभाषा के चार वर्गीकरण हैं। किसके? राजस्थानी हिंदी के। उत्तरी राजस्थानी, पूर्वी राजस्थानी।
पश्चिमी राजस्थानी और दक्षिणी राजस्थानी। उत्तरी राजस्थानी को मेवाती कहते हैं, मेवात क्षेत्र में जो बोली जाती है अलवर वगैरह में। पूर्वी राजस्थानी को जयपुरी या ढूंढाणी कहते हैं। पश्चिमी राजस्थानी को जोधपुरी या मारवाड़ी कहते हैं और दक्षिणी राजस्थानी को मालवी कहते हैं, जो मालवा मध्य प्रदेश से सटा हुआ क्षेत्र है। अब दोस्तों इस पर आपको करना क्या है, एक तो आपने बता दिया भूमिका में कि राजस्थानी हिंदी हिंदी की प्रमुख उपभाषा है, इसके चार भेद हैं। अब इनकी विशेषता पूछी जा रही है, तो विशेषता में आप कई कॉमन चीजें हैं जिनको याद रख सकते हैं। कैसे? राजस्थानी हिंदी की बोलियां आकार बहुल तथा ओकार बहुल हैं। कैसे? आकार भी है, ओकार भी, जाना है खाना है, देखिए आकार भी, लेकिन ओकार अंत में ओ स्वर भी है। कैसे? छोरो तो घणो चोखो से, देखिए तो चोखा नहीं चोखो, घना नहीं घणो, है ना। दोस्तों दूसरी विशेषता, राजस्थानी हिंदी में न ध्वनि ण में परिवर्तित देखी गई। तीसरी विशेषता, राजस्थानी हिंदी में मूर्धन्य ध्वनियों का सबसे अधिक प्रयोग देखा गया। राजस्थानी हिंदी में मूर्धन्य ध्वनियां यानी टवर्ग की ध्वनियां। जो लोग राजस्थान से हैं आप लोग तो देखिएगा टवर्ग की ध्वनि ट ठ ड ढ का बहुल प्रयोग है। कैसे? टाबर बच्चे को कहते हैं, कहाँ को कट्ठे कहते हैं, जगह को ठिकाना कहते हैं, है ना, ढूंढाण ढाणी। तो ये ट ठ ड ढ की ध्वनियाँ, मूर्धन्य ध्वनियाँ राजस्थानी हिंदी में सबसे अधिक प्रयोग की गई, इसीलिए इसे कुछ भाषाविदों ने कर्कश बोली भी कहा या वीर रस की बोली भी कहा। करेक्ट है। इसके अलावा और भी कई चीज़ें बताने को हैं कि यहाँ विशेषण विकारी देखे गए, विशेषण विकारी, विकारी का क्या अर्थ होता है? कारा, कारी, कारे, घना, घणी, घणे, है ना, थोड़ा, थोड़ी, थोड़े। तो विशेषण विकारी देखे गए। संज्ञा के सामान्य रूप देखे गए, संज्ञा के सामान्य रूप देखे गए। परसर्ग में यहाँ ने परसर्ग का प्रयोग हुआ और विशेषता में मराठी ल का प्रयोग सबसे अधिक यहाँ देखा गया। मराठी ल क्या है? बालक नहीं रे बालक। देखिए तो बालक से बालक, करेक्ट है। तो ये प्रश्न है राजस्थानी हिंदी की बोलियों की प्रमुख विशेषताएं बताएं। विशेषता जब भी बताइए, ध्वनिगत विशेषता, व्याकरणगत विशेषता, शब्दगत विशेषता, थोड़ा परिचय दे दें, कहाँ से जन्मा, इसकी कौन-कौन सी बोलियां हैं, इस उपभाषा का जन्म कैसे हुआ। तो ये चौथा का प्रश्न संख्या ये है। आइए चौथे के बी पर बात करें। संत साहित्य में प्रयुक्त खड़ी बोली के स्वरूप। देखिए खड़ी बोली पर इस बार भी चार प्रश्न पूछे गए। अब आप समझिए, ढंग से तैयारी कीजिएगा, प्रश्न नहीं छूटेगा। तो संत साहित्य में प्रयुक्त खड़ी बोली, संत साहित्य का क्या मतलब है? निर्गुण संत धारा। तो निर्गुण संत धारा यानी कबीर, नानक, रैदास, मलूकदास। अब दोस्तों प्रश्न इतना टेक्निकल है कि जो लोग थोड़ा पढ़े होंगे वो बहुत अच्छी तरह इसको लिख पाएंगे। खड़ी बोली की अपनी कुछ पहचान है। खड़ी बोली की अपनी क्या पहचान, इसकी क्या विशेषताएं? खड़ी बोली आकार बहुल है। खड़ी बोली में द्वित्व अधिक देखे गए। द्वित्व कहते हैं एक ही ध्वनि का दो बार प्रयोग। खड़ी बोली में सहायक क्रिया है और सय की तरह देखी गई। खड़ी बोली में भूतकाल की क्रिया आ प्रत्यय या या प्रत्यय से देखी गई। खड़ी बोली में भविष्यत काल की क्रिया गागे गी प्रत्यय से देखी गई।
अब यदि बात करें हम कबीर के पदों में, तो कबीर के कुछ पदों को यदि आप याद रखेंगे तो इस प्रश्न को बहुत अच्छा दिखा सकेंगे, क्योंकि प्रश्न है संत धारा में। तो जैसे मान लीजिए कबीर लिखते हैं, सतगुरु हम सो रीझ कर कहिया एक परसंग, कहिया एक परसंग, बरस्या बादल प्रेम का भीग गया सब अंग। देखिए, भीग गया सब अंग। अगर आपने खड़ी बोली की विशेषता पढ़ी है तो खड़ी बोली में करण कारक का संपर्क परसर्ग सो की तरह देखा जाता है। खड़ी बोली में पूर्वकालिक क्रिया कर या के के रूप में देखी जाती है, खा करके पढ़ता है, पढ़ के सोता है, तो यहाँ रीझ कर। खड़ी बोली में भूतकाल की क्रिया या प्रत्यय से कहिया, बरस्या, गया, भूतकाल। खड़ी बोली में संबंध कारक का परसर्ग का की तरह देखा जाता है। ऐसे ही जब कबीर कहते हैं नैना निर्झर लाइया रहट बहे निसधाम, यहाँ देखिए कितने प्रयोग हैं। पपिहा ज्यों पीऊ पीऊ करे, पपिहा ज्यों पीऊ पीऊ करे, कबरे मिलहुंगे राम। इस पद में वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यत काल तीनों क्रियाएं आप देख सकते हैं। देखिए, करे करता है, बहे वर्तमान काल, लाइया भूतकाल, मिलहुंगे भविष्यत काल। तो प्रश्न है, अगर पद याद हैं आपको तो बहुत आराम से लिख सकती हैं। पद बस याद होने चाहिए, पद याद होने चाहिए। जैसे कबीर कुत्ता राम का, मुतिया मेरा नाम, खड़ी बोली में सर्वनाम है उत्तम पुरुष के लिए मेरा। तो कबीर कुत्ता राम का, मुतिया कुत्ता द्वितीयकरण है, है ना, आधा त के बाद पूरा त। मुतिया मेरा नाव, गले राम की जेवड़ी, काके की संबंध कारक, जेवड़ी खड़ी बोली का देशज शब्द, रस्सी, जित खेचे उत जाऊं। तो अगर आपको खड़ी बोली की विशेषताएं याद हैं और कबीर के कुछ पद याद हैं तो इस प्रश्न के पंद्रह नंबर में कम से कम दस अंक आप हर हाल में ला सकती हैं, क्योंकि भाषा विज्ञान तो मैथ है, इसलिए उसे भाषा विज्ञान कहते हैं, है या ना। अब आइए अगले प्रश्न पर विचार करें, चौथा का सी। अब देखिए यहाँ एक और कमाल का प्रश्न है, खड़ी बोली हिंदी से ही प्रश्न है। स्वाधीन भारत में हिंदी प्रयोग के नवीन आयाम पर प्रकाश डालिए। जब भारत स्वाधीन हुआ तो हिंदी प्रयोग का नवीन आयाम तो सबसे पहले राजभाषा, राजभाषा 1950 में और फिर राजभाषा आयोग 1955 में, तो राजभाषा के रूप में हिंदी। दूसरा आयाम कि हिंदी में पारिभाषिक शब्दावलियों का जन्म। किसका जन्म? पारिभाषिक। पारिभाषिक कहते हैं अनेक रूपता को खत्म करने के लिए, विविधता को खत्म करने के लिए एकल शब्दों का प्रयोग, उन्हें ही सर्वमान्य घोषित करना। दोस्तों इसके अलावा जो हिंदी का प्रयोग हमने किया कार्यालयीय भाषा के तौर पर, हमने हिंदी का प्रयोग किया मानक भाषा बनाने के तौर पर, और स्वाधीन भारत में हिंदी का जो सबसे बड़ा प्रयोग है वह सर्वसमावेशी। हम एक तरफ मानवीकर मानकीकरण की बात कर रहे हैं, लेकिन हिंदी में अंग्रेजी के शब्दों को, फ्रेंच शब्दों को, अरबी फारसी के, पुर्तगाली के, जापानी शब्दों को शामिल कर रहे हैं। इसलिए तत्सम तद्भव देशज ही नहीं विदेशज शब्दों के भंडार को मिला करके हिंदी शब्द भंडार बना। अब देखिए ना, रिक्शा, अब समझिए सब कैसे शब्द हैं। बाल्टी, मालगाड़ी, रेलगाड़ी, और तो और हम वर्ण संकर यौगिक शब्द भी बना रहे हैं, दो अलग अलग भाषाओं के शब्द। रेल अंग्रेजी से, गाड़ी हिंदी से, रेल अंग्रेजी से, यात्रा संस्कृत से, किताब फारसी से, घर हिंदी से, किताब घर या किताब खाना दोनों फारसी के शब्द हैं। तो स्वाधीन भारत में हिंदी के प्रयोग के नए आयाम राजभाषा, पारिभाषिक शब्दों के रूप में, कार्यालयीय भाषा, मानक भाषा, सर्वसमावेशी भाषा, पांचवी बात। छठी बात, वैज्ञानिक एवं तकनीकी हिंदी के रूप में, और सातवीं बात कंप्यूटरीकृत हिंदी के रूप में। समझिए, आधुनिक वैज्ञानिक संयंत्रों में भी हिंदी का प्रयोग। प्रश्न कितना सिंपल है, स्वाधीन भारत में हिंदी प्रयोग के नवीन आयाम पर प्रकाश डालें। और पहले से आयाम क्या है? साहित्यिक भाषा के तौर पे इस्तेमाल कर ही रहे हैं। ये पुराने आयाम हैं, पूर्व के आयाम, साहित्यिक भाषा, आम बोलचाल की भाषा का तो प्रयोग हम कर ही रहे हैं, लेकिन स्वाधीन भारत में ये ये आयाम करेक्ट है। बात समझ में आ रही है। अब तो भाई हम इसको विदेशों से भी जोड़ रहे हैं। अटल बिहारी वाजपेयी ने जा कर के यूएनओ में हिंदी में भाषण दे दिया था, नहीं दोस्तों। पांचवा जो प्रश्न है, इसमें पांच प्रश्न हैं और ये अनिवार्य है। दस दस के पांच बड़े काम के हैं, हर प्रश्न का उत्तर महत्वपूर्ण है। जो पांचवा प्रश्न है उसका ये कहता आचार्य शुक्ल पूर्व हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन। दोस्तों, शुक्ल के पूर्व का इतिहास लेखन हम लोग चार नामों से जानते हैं कि किस प्रकार गार्सा द तासी ने काम किया, इस्तवार दिलो लिटरेट्यूर एंदुई हिंदुस्तान नाम की रचना उन्होंने लिखी। शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज नामक पुस्तक को लिखा। मिश्र बंधुओं ने मिश्र बंधु विनोद और नवरत्न जैसी पुस्तक को लिखा। और अति महत्वपूर्ण जॉर्ज ग्रियर्सन ने modern vernacular literature of northern Hindustan लिखा। इनकी थोड़ी बहुत जरूर चर्चा करें, जैसे कोई पुस्तक कब लिखी गई, 1888 में ग्रियर्सन ने लिखा, 1913 में और 10 में मिश्र बंधु विनोद, 1910 में लिखते हैं नवरत्न, 1913 में मिश्र बंधु विनोद। तो ये आप तो डेट याद ही रखिए, अठारह में किसने लिखा, अठारह में किसने लिखा। हाँ, शिव सिंह सेंगर की पुस्तक आई अठारह में गार्सा द तासी ने। क्या है काल विभाजन है, नामकरण है, मुख्य मुद्दे क्या रहे हैं, दृष्टिकोण कैसा है, औपनिवेशिक है, भेदवादी है, जैसे मिश्र बंधुओं का दृष्टिकोण रीतिवादी है, सांप्रदायिक है। हम्म, ग्रियर्सन जो है वो औपनिवेशिक मानसिकता से ग्रसित थे।
गार्सा द तासी फ्रेंच इतिहासकार थे, फ्रांस में बैठे बैठे हिंदी साहित्य का इतिहास लिख रहे थे, इसलिए काल विभाजन नामकरण की समस्या। इसके अलावा आप चाहें तो लिख सकते हैं कि आचार्य शुक्ल के पहले कई और भी असंगठित प्रयास किए गए, जैसे कविमाला, भक्तमाल, चौरासी वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, गुरु ग्रंथ साहब, ये पुस्तकें जो लिखी गईं इसमें भी हिंदी साहित्य की सामग्री मिलती है। हालांकि इन पुस्तकों को इतिहास लेखन का व्यवस्थित रूप नहीं कह सकते, लेकिन सामग्री मिलती है, परंतु इन चारों ने व्यवस्थित प्रयास किया। और कहीं ना कहीं आचार्य शुक्ल ने मिश्र बंधु विनोद आदि का प्रभाव लिया। करेक्ट है? तो ये प्रश्न है दस नंबर, आप इसको कर सकते हैं। दोस्तों पांचवा का दूसरा है हिंदी रासो काव्यों की विशेषताएं। अब जो रासो काव्य है तो थोड़ा बताइए कि रासो काव्य का क्या अर्थ है। रासो की परिभाषा भी दे सकते हैं, रासौ असंभु नवरस सरस छरस छंदु चंदु किए अमीय सम। शुक्ल जी की मान्यता भी दे सकते हैं कि इन्हीं प्रबंध परंपराओं को रासो नाम दिया और इसे ध्यान में रखकर हमने आदिकाल को वीरगाथा काल नाम दिया। शुक्ल जी बारह रचनाओं की चर्चा करते हैं और कहते हैं इनमें ज़्यादातर रचनाओं में वीरता की प्रवृत्ति है। एक दो लाइन भूमिका बना करके फिर इसकी विशेषताएं बताइए। तो विशेषता में सबसे बड़ी विशेषता वीरता का अतिशयोक्ति मूलक चित्रण। दूसरी विशेषता वीरता और श्रृंगार का समन्वय। जैन रचनाकार मेरुतुंग अपनी रचना प्रबंध चिंतामणि में लिखते हैं कि वह शासक शासक नहीं, क्षत्रिय नहीं, जिसने वीरता और श्रृंगार दोनों का समन्वय नहीं किया हो। एऊ जम्मू न गूह ग्यूं भण सिरी खग्गु न भग्गु, तिखा तुणिय न माणिया गोरी गली न लग्गू। वो जन्म बेकार है जिसमें तलवार सिर पर गिरकर न टूट जाए, तलवार, और सुंदर स्त्रियों का आलिंगन न किया जाए तो वो जन्म बेकार है, है ना। तो वीरता श्रृंगार का समन्वय। तीसरी विशेषता के रूप में दिखाएं कि इनकी ऐतिहासिकता विवादित है, ऐतिहासिकता विवादित है। कुछ और विशेषता दिखा दें। चौथी विशेषता राष्ट्रीयता की कमी है।
राष्ट्रीयता की कमी है। पांचवी विशेषता दिखाएं, इनमें कड़वक शैली का प्रयोग है। छठी विशेषता कथानक रूढ़ियों का प्रयोग है। राजस्थानी और पश्चिमी अपभ्रंश खड़ी बोली जैसी भाषाओं का प्रयोग है। शिल्प भी दिखा दिया, संवेदना भी दिखा दिया। तो रासो की ये विशेषताएं, इन मुद्दों को रखें, इनको ढंग से क्लास में पढ़िए, एक एक बात समझ में आएगी। कथानक रूढ़ी किसे कहते हैं? जब साहित्य में मानव पात्र के साथ तोता, मैना, परी, अय्यार आदि की चर्चा हो तो उसे कथानक रूढ़ी। कड़वक शैली क्या है? दो अलग अलग छंदों के मेल से रचना लिखी जाए, कड़वक शैली, जैसे रामचरितमानस। तो ये है पांचवा का बी। पांचवा का सी, हिंदी के सूफी कवियों की लोकोन्मुखता यानी लोक प्रवृत्ति। तो सबसे पहले समझिए कि ये तो लोक कथा लिख रहे थे, ये प्रेम के लौकिक और अलौकिक रूप की चर्चा कर रहे थे। लोकमानस में प्रचलित प्रेम कथाओं को आधार बना के लिख रहे थे। लोक बोली अवधी में अपनी रचना लिख रहे थे। लोक संस्कृति, लोक पर्व को अपनी रचनाओं के केंद्र में रख रहे थे। आचार्य शुक्ल कहते हैं जायसी जैसे सूफियों की रचनाएं सामासिक शैली की हैं। ठीक है, इश्क हबीबी से इश्क हकीकी है, लेकिन ये इश्क हकीकी से अधिक इश्क हबीबी या लौकिक प्रेम की अधिक बात कर रहे थे। पढ़ने वाले पाठकों को इनका लौकिक प्रेम अधिक समझ में आता है। शुक्ल जी लिखते हैं कि कबीर की अटपटी वाणी से हिंदू मुसलमानों के दिल साफ नहीं हुए थे, परंतु जायसी जैसे सूफियों के आने से जनता की प्रवृत्ति भेद से अभेद की ओर हो पड़ी थी। दोनों जुड़ने लग गए थे, हिंदू मुसलमान। हिंदू मुसलमानों की लैला मजनू की कथा जानने लग गए थे और मुसलमान हिंदुओं की राम कहानी समझने लग गए थे। आप समझ सकते हैं इस प्रकार इनकी लोकोन्मुखता है। लोक कथा, लोक शैली, लोक बोली, लौकिक प्रेम, लोक संस्कृति, लोक उत्सव, लोक मान्यताएं।
जायसी मुसलमान होकर भी हिंदू संस्कृति और लोक रीतियों की जैसी चर्चा करती हैं, वो शायद ही कोई क्षेत्रीय कवि भी कर पाए। इसलिए इनकी रचनाओं में लोकोन्मुखता है। अब एक और बड़ी बात कि लोक का अर्थ, चूंकि ये भक्ति काल के कवि थे तो दरबार से हटकर लोक संवेदना की बात करना। भक्ति काल के सभी कवियों ने दरबार का विरोध किया। जहां रचना दरबारी नहीं होगी वहां अभिजात्य का विरोध होगा, लौकिकता आएगी। एक ये भी मतलब है। दोस्तों, जो पांचवा का डी है, ये भी बड़ा आसान सा प्रश्न है। हिंदी के प्रमुख यात्रा वृतांतों की विशेषताएं। तो यात्रा वृतांत अगर आप जानते हो तो यात्रा वृतांत कहते हैं यात्रा, जैसे गद्य की कुछ चीज़ें हैं, इसको थोड़ा ढंग से पढ़ेंगे। संस्मरण का क्या अर्थ है, रेखा चित्र का क्या अर्थ है। ऐसे ही यदि आप यात्रा वृतांत का अर्थ पढ़ेंगे, जीवनी किसे कहते हैं, रिपोर्ताज किसे कहते हैं, तो इन सब की अपनी विशेषताएं हैं, गद्य की ये विशेषताएं हैं। इसको क्लास में खूब ढंग से सीखिएगा तो इन सब में अंतर कर सकते हैं, क्योंकि अंतर भी आता है। संस्मरण क्या है, संस्मरण और रेखा चित्र या स्केच में या आरेखण का अंतर बताएं, तो ये क्लास में थोड़ा ढंग से सीखिए, बहुत अच्छा लिख पाएंगे। ये बहुत सिंपल प्रश्न है, एक इनमें से पूछ लेता है। दोस्तों, पांचवा का जो ई है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की सैद्धांतिक आलोचना। जो लोग पढ़ चुके हैं अच्छी बात है, जो नहीं पढ़े हैं वो समझ लीजिए आलोचना दो तरह की होती है, सैद्धांतिक और व्यवहारिक। सैद्धांतिक आलोचना में ये बात की जाती है कि किसी रचना में किन तत्वों की अनिवार्यता होती है, किन सिद्धांतों को ध्यान में रख करके कोई रचना लिखी जाए। शुक्ल जी सैद्धांतिक आलोचना में सबसे बड़ी बात कहते हैं रस की लोकवादी अवधारणा। कहते हैं देखिए भाई, साहित्य में जो रस है वो अनुभूति का विषय है, ना कि आनंद का। वो रस लौकिक जगत का हो, ना कि पारलौकिक रहस्यात्मक जगत का हो। इसीलिए शुक्ल जी की सैद्धांतिक आलोचना में रहस्यवाद का घोर विरोध है।
चाहे सिद्धोनाथों का रहस्यवाद हो, कबीर का रहस्यवाद या छायावाद का रहस्यवाद। दोस्तों, तीसरी बात, लोकमंगल की अवधारणा को शुक्ल जी सबसे प्रमुख मानते हैं। शुक्ल जी ने तर्क दिया कि साहित्य का मतलब ही है लोकमंगल की स्थापना, क्योंकि साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब है। ऐसे में साहित्य यदि लोकमंगल की भावभूमि को स्थापित नहीं करता तो निश्चित तौर पर वह साहित्य नहीं। फिर एक बड़ी बात शुक्ल जी कहते हैं अपनी सैद्धांतिक आलोचना में कि लोकमंगल और कला दोनों का सामंजस्य हो। शुक्ल जी कहते हैं कि साहित्य की रचना या कविता की रचना के क्रम में कहीं ऐसा ना हो कि लोक मंगल की स्थापना के क्रम में कला मूल्यों की हत्या हो जाए और कला की प्रतिष्ठा करते समय लोक मंगल की उपेक्षा हो। दोनों का सामंजस्य जरूरी है। दोस्तों, चमत्कारवाद के विरोधी थे। कहते हैं कि जो उक्ति वैचित्र है वो हृदय से प्रेरित होना चाहिए, बुद्धि प्रेरित ना हो। इसलिए बिहारी के चमत्कारवाद के घोर विरोधी, केशव को कठिन काव्य का प्रेत कहते हैं। कहते हैं बिहारी की कविता से उन्हें संतोष नहीं हो सकता जो हृदय के अंतःस्थल पर मार्मिक प्रभाव चाहते हैं। इसके अलावा शुक्ल जी करुणा को विशेष महत्व देते थे, अर्थ की जगह बिंब को विशेष महत्व देते थे और मुक्तक की जगह प्रबंध चेतना के पक्षधर थे। उनकी सैद्धांतिक आलोचना की एक दो तीन चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, आठ बातों को रख दीजिए, आपसे बेहतर उत्तर किसी का नहीं होगा। सबके बीच एक तारतम्यता होनी चाहिए। रस की लोकवादी अवधारणा की बात करें तो लोकमंगल आ जाए उसमें। लोकमंगल और लोकवादी अवधारणा की बात करें तो रहस्यवाद का विरोध झलके। प्रबंध क्यों जरूरी है? लोकमंगल के लिए। बिंब क्यों जरूरी है? लौकिक रस को उद्घाटित करने के लिए अर्थ से अधिक बिंब महत्वपूर्ण है। तो ये पांचवा का प्रश्न ई रहा। दोस्तों, छठा प्रश्न कहता है आदिकालीन साहित्य के अध्ययन की मुख्य समस्याएं क्या हैं? तो आदिकाल के साहित्य में जो सबसे बड़ी समस्या है वो भाषा, क्योंकि अपभ्रंश के बिखरे रूपों को जान पाना बड़ा कठिन था। कई देसी बोलियां थीं, उनको समझ पाना एक समस्या थी। दूसरी समस्या थी आदिकाल में अनैतिहासिक और अनुपलब्ध रचनाएं।
एक तो अनैतिहासिक थी और ऊपर से अनुपलब्ध। रचनाएं बहुत सी ऐसी थीं जो उपलब्ध नहीं थीं। शुक्ल जी बारह रचनाओं की चर्चा तो करते हैं, लेकिन उनमें से ज़्यादातर रचनाएं मिली नहीं। जो रचनाएं मिली वो प्रामाणिक नहीं थी। इसीलिए तीसरी समस्या प्रामाणिकता की कमी। फिर बाकी आप जानते हैं कि आदिकालीन साहित्य के इतिहास लेखन की भी कुछ समस्याएं थीं। काल विभाजन की समस्या, नामकरण की समस्या। आदिकालीन साहित्य में बहुत सी रचनाएं ऐतिहासिक परिवेश में लिखी गई, सामंती, लेकिन साहित्य और इतिहास के बीच तालमेल नहीं दिखाई पड़ता। साहित्य और इतिहास दोनों के बीच कहीं ना कहीं विवाद है। इसके अलावा अपभ्रंश की बहुत सी शैलियों का यहाँ प्रयोग किया जा रहा था, जैसे दूहा जैसे छंद थे, चौपई जैसे छंद थे, कई और शैलियाँ थीं, कड़वक शैली, कथानक रूढ़ी। तो आदिकालीन शैलियों की समझ भी सबको नहीं थी, शैलियों की समझ का अभाव। और इसीलिए आदिकालीन साहित्य का अध्ययन, उन पर इतिहास लिखना या आदिकालीन साहित्य का विभाजन, उसके लिए उचित नामकरण, सही सही काल निर्धारित करना और उस काल की रचनाओं को समझना, ये अपने आप में समस्या मूलक सारी बातें थीं, जिसका कारण भाषा निश्चित नहीं थी, भाषा समझ से परे थी, शैलियाँ परे परे थीं, साहित्य और इतिहास के बीच तालमेल नहीं था, रचनाएं अप्रामाणिक थीं, अनुपलब्ध थीं, प्रामाणिकता की कमी थी, काल विभाजन, नामकरण की समस्याएं थीं, क्योंकि एक ही काल में भक्ति परक रचना भी थी, वीरता परक भी, श्रृंगार परक भी। दोस्तों, छठा का बी बालकृष्ण भट्ट और प्रताप नारायण मिश्र के वैशिष्ट्य यानी इनकी विशेषता। इस विशेषता को लिखने के लिए सबसे पहले समझिए ये दोनों भारतेंदु युग के रचनाकार हैं। तो भारतेंदु युग की क्या विशेषताएं हैं? नवजागरण, गद्य की शुरुआत, अंतर्विरोध। किसका किसका अंतर्विरोध? राजभाषा, राष्ट्रभाषा का, सामाजिक चेतना, गद्य की शैलियां, समाचार पत्रों आदि का प्रसार। अब देखेंगे बालकृष्ण भट्ट हों तो ये उपन्यास जैसे सौ अजान एक सुजान, नूतन ब्रह्मचारी, इस प्रकार के उपन्यास लिखते हैं। बालकृष्ण भट्ट निबंध भी लिखते हैं, आप सिलेबस में भी पढ़ते हैं। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है। तो बालकृष्ण भट्ट और प्रताप नारायण मिश्र को जब आप भारतेंदु युग से जोड़ करके देखेंगे तो उत्तर बढ़िया लिख पाएंगे। प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट दोनों ने समाचार पत्रों का संपादन किया। प्रताप नारायण मिश्र ने ब्राह्मण जैसे समाचार पत्र का संपादन किया। भारतेंदु युग के रचनाकार इस बात के पक्षधर थे कि राष्ट्रभाषा या निज भाषा जरूरी है, इसलिए भारतेंदु जी की तरह प्रताप नारायण मिश्र भी निज भाषा की बात कर रहे थे, हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान की बात कर रहे थे। करेक्ट है? तो इस प्रश्न को आप इस सांचे में लिख सकते हैं। बहुत सी रचनाएं हैं। बालकृष्ण भट्ट को क्यों हिंदी गद्य का स्टील कहा गया, प्रताप नारायण मिश्र क्यों प्रखर थे भारतेंदु जी के बाद, भारतेंदु जी की तरह इन्होंने भी भारत दुर्दशा नाटक को लिखा, इनकी भावनाएं कैसी थीं, लावनी क्यों ये लिख रहे थे, निर्गुण लावनी का क्या प्रयोग था। तो कुछ रचनाएं और काल की विशेषता, ये प्रश्न आप ऐसे लिख पाएंगे। दोस्तों, प्रश्न संख्या जो छः का सी है, प्रेमचंद के उपन्यास में यथार्थवादी दृष्टि का विकास। अब मुझे लगता है कि हिंदी साहित्य जो लोग पढ़ें, इस प्रश्न पर बहुत ज़्यादा माथा खपाने की तो ज़रूरत ही नहीं है। प्रेमचंद पर कुछ डायलॉग याद रखिए। प्रेमचंद ने कथा साहित्य का न केवल कायाकल्प किया बल्कि कर्मभूमि भी बदली। प्रेमचंद ने कथा साहित्य को कथा और घटनाओं से निकालकर सामाजिक उद्देश्य से जोड़ने की कोशिश की। प्रेमचंद का तर्क था अब अधिक सोना मृत्यु का लक्षण है। प्रेमचंद का तर्क था कि मेरे लिए साहित्य या साहित्यकार का काम मन बहलाना या मनोरंजन करना नहीं है। प्रेमचंद ने साहित्य को मनोरंजन जैसे विषय से हटाकर सामाजिक शोषित पीड़ित मानवता के चिंतन से जोड़ दिया। अब इनका यथार्थ कैसे विकसित हुआ तो आप लोग खूब पढ़े हो, आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद और अंततः कटु यथार्थवाद।
सबसे पहले ये आदर्शवाद से शुरू होती हैं। इनके आदर्शवाद में गांधीवाद का प्रभाव है, आश्रमवाद का प्रभाव है, सदनवाद का प्रभाव है, महिलाओं का पुनर्वास, वेश्याओं का पुनर्वास, बिगड़े हुए जमींदार महाजनों को सुधारने की कोशिश और हृदय परिवर्तन, इन तीनों को गांधीवादी, आश्रमवादी, सदनवादी आदर्श कहते हैं। अंत तक आते आते कहानियों में अगर आप कफन देखें 1936 और उपन्यास में देखें आप गोदान, तो प्रेमचंद यहाँ से लोगों को समझाना वगैरह छोड़ देते हैं। प्रेमचंद आदर्श की बात नहीं करते, प्रेमचंद निर्मम यथार्थ की बात, कटु यथार्थ। गोदान में दिखाते हैं कि जीते जी जहाँ किसान दूध दही का प्रयोग उसके लिए मुश्किल हो, उसे भी मरते समय गोदान करना पड़ता है। जो जीते जी अपने खूंटे पे गाय न बांधे, वो भी मोक्ष के लिए गोदान करे। और कफन में दिखाते हैं कि जिसे जीते जी पूरा वस्त्र नसीब नहीं हुआ, उसे भी मरते समय नया कफन चाहिए। तो अंत में गांधीवाद से इनका मोह भंग होता है, कटु यथार्थवाद की ओर बढ़ जाते हैं। ये है प्रश्न प्रेमचंद के कथा साहित्य में या उपन्यास लेखन में यथार्थवादी दृष्टि का विकास किस रूप में हुआ। अब इसमें एक अगला तर्क आप दे सकती हैं कि प्रेमचंद का जो यथार्थवाद है वो कई रूपों में है। वो कहीं ना कहीं मार्क्सवादी यथार्थ भी है, वो मनोविश्लेषणवादी यथार्थ भी है, और वो कहीं ना कहीं सामाजिक यथार्थ भी है। मन के भावों का भी विश्लेषण करते हैं। अगर प्रेमचंद के उपन्यास निर्मला को आप पढ़ेंगे, गोदान में भी आप झुनिया का प्रकरण देखेंगे, होरी की बड़ी बेटी सोना का प्रकरण देखेंगे, तो मनोविश्लेषणवाद है। करेक्ट है दोस्तों। प्रश्न संख्या सातवां का जो ए है, ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो प्रश्न सातवां का ए कहता है, तुलसी के काव्य में लोक मंगल की साधना है। शुक्ल जी का स्टेटमेंट है लोक मंगल की साधना अवस्था। अब लोक मंगल क्या है? लोक कल्याण। और लोक कल्याण यानी राम राज्य, राम राज्य यानी अनुशासन, अनुशासन यानी मर्यादा।
व्यक्ति यदि अनुशासित हो तो समाज अनुशासित होगा, और समाज अनुशासित हो जाए तो समाज में सुशासन की स्थापना होगी। इसीलिए तुलसी कहती हैं, ये जो मेरी रचना है वो भाषा और भाव सभी स्तरों पर लोकमांगलिक है। वर्णानाम अर्थ संघानाम रसानाम छंदसामपि मंगलानाम च कर्तारो वंदे वाणी विनायको। तुलसी कहते हैं कि ये जो राम कथा वो अपने आप में गंगा की तरह लोकमांगलिक है। कहते हैं किरति भनिति भूत भली सोई सुर सरिसम सब कह हित हुई। तुलसी कहते हैं राम कथा संशय को खत्म करने वाली ताली की तरह है। तो कहते हैं कि राम कथा सुंदर कर तारी संशय विहग उड़ावन हारी। जाहिर सी बात है कि जहाँ मर्यादा धर्म की रक्षा हो और धर्म की रक्षा का अर्थ मानवता की रक्षा हो, इसीलिए तुलसी कहते हैं वर्ण धर्म नहीं आश्रमचारी, श्रुति विरोध रत सब नर नारी। कहते हैं कि राम राज में किसी को कोई कष्ट हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये समता मूलक समाज है। दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज काहू ही नहीं व्यापा। तो तुलसी की कविता में लोक मंगल मर्यादा से जुड़ा हुआ है। मर्यादा और लोक मंगल दोनों को अगर मिला दें तो तुलसी की कविता अपने आप में सामाजिक रक्षा का भाव लेकर के आती है। इसलिए तुलसी की कविता की जब विशेषता भी आप लिखते हैं तो उसमें सबसे पहली विशेषता लिखते हैं आप लोकमंगल की स्थापना, दूसरी बात लिखते हैं मर्यादा की स्थापना। जहाँ लोकमंगल होगा वहाँ समन्वय की चेतना होगी। इसीलिए तुलसी की कविता लोकमांगलिक इस अर्थ में है क्योंकि इसमें निर्गुण और सगुण का समन्वय है, संस्कृत और लोक का समन्वय है, आर्य और अनार्य का समन्वय है, ब्राह्मण और अवर्ण का समन्वय है, पूरब और पश्चिम का समन्वय है। और यही वजह है कि न केवल भाषा के स्तर पर, शिल्प के स्तर पर, बल्कि भाव के स्तर पर भी तुलसी की कविता समन्वयकारी है, मर्यादा की स्थापना करती है, लोकमांगलिक है। करेक्ट है, करेक्ट है। सातवां का बी, निराला की कविता का मुख्य स्वर। अब निराला की कविता का मुख्य स्वर, चाहे आपके सिलेबस में राम की शक्ति पूजा है या कुकुरमुत्ता है, तो दोनों कविताओं को देखेंगे तो मुख्य स्वर एक तो राष्ट्रीय जागरण है, सामाजिक चेतना है। कुकुरमुत्ता जैसी कविता के माध्यम से निराला ने समाज के ऊंच नीच के भेदभाव को खत्म किया। गरीब माली की बेटी गोली और अमीर नवाब की बेटी बहार की मैत्री दर्शाई, इसलिए इनकी कविताओं में मानवतावाद है। इनकी कविताएं द्वंद्व प्रधान हैं और द्वंद्व के साथ समन्वय को भी दर्शाती हैं, क्योंकि इनमें भावना और बुद्धि का यानी बौद्धिकता का समन्वय भी है, द्वंद्व भी है। राम की शक्ति पूजा में राम दोनों के द्वंद्व से ग्रसित हैं। वह एक और मन रहा राम का, स्थिर राघवेंद्र को हिला रहा रह रह संशय। तो मन के स्तर पर राम निराश हैं और मन के दो पक्ष हैं, हृदय और बुद्धि। लेकिन जैसे ही राम का मन जो है वो हृदय और बुद्धि दोनों का सामंजस्य करता है तो राम कहते हैं यह है उपाय। माता कहा करती थी सदा राजीव ने, करेक्ट है। तो इनकी कविताओं का मुख्य स्वर यानी विशेषता। अब विशेषता में आप देखिए कि छायावाद की जो विशेषताएं हैं, राष्ट्रीय जागरण, सामाजिक चेतना, मानवतावाद, भावना बुद्धि का सामंजस्य, व्यक्तिवाद, प्रकृति चेतना, नारी मुक्ति, क्योंकि छायावाद की सबसे बड़ी विशेषता है नारी मुक्ति। निराला के राम सीता मुक्ति के लिए ही तो प्रयत्न कर रहे हैं, रावण के खिलाफ संघर्ष कर रहे हैं। आप निराला की जितनी कविताएं सरोज स्मृति में देखें तो पुत्री को याद करना, तुलसीदास में पत्नी को, राम की शक्ति पूजा में देखें तो राम पत्नी के लिए छटपटा रहे हैं। जहां एक राजा, एक राजकुमार, एक चक्रवर्ती सम्राट पत्नी के खो जाने पर इतना व्याकुल हो, आप समझिए कि नारी मुक्ति के लिए छटपटाहट का कैसा भाव है। रामविलास शर्मा जैसे आलोचक लिखते हैं कि बेटों से भरे समाज में, बेटों की कामना रखने वाले सामंती समाज में निराला बेटी के लिए तड़प रहे हैं, सरोज स्मृति। निराला के राम पत्नी के लिए तड़प रहे हैं, हाय जानकी प्रिया का उद्धार हो न सका। अब समझिए तो नारी मुक्ति है, इनकी कविताओं में मुक्त छंद है, इनकी कविताओं में बिंब प्रतीकों का प्रयोग है, इनकी कविताओं में तत्समनिष्ठ भाषा है।
यानी घुमा फिरा के आपसे छायावादी विशेषता के आधार पर निराला की कविता पूछ ली गई है। राष्ट्रीय जागरण या नवजागरण इसकी प्रौढ़ चेतना है। सामाजिक चेतना, मानवतावाद, व्यक्तिवाद, प्रकृति चेतना, नारी मुक्ति, मुक्त छंद, बिंब प्रतीकों का प्रयोग, तत्समनिष्ठ भाषा, भावना और बौद्धिकता का सामंजस्य। लिख ले जाएंगे दोस्तों। सातवां का सी बड़ा मस्त प्रश्न है, आप सब जानते हैं, लेकिन कुछ लोग इस प्रश्न को छोड़ करके आए। स्वातंत्र्योत्तर हिंदी रंगमंच के विकास में, पहले रंगमंच का विकास समझिए। रंगमंच साहित्येतर विधा है, नाटक साहित्यिक विधा है, लेकिन जब नाटक को मंच पर उतारते हैं तो साहित्येतर है। अब भारतेंदु से लेकर के मोहन राकेश और उसके आगे भी कई रंगमंचीय शैली का विकास हुआ। पारसी रंगमंच भारतेंदु के समानांतर, और फिर आगे देखें तो, अ, इप्टा वगैरह का विकास हुआ, प्रगतिशील रंगमंच शैली का विकास हुआ, नुक्कड़ नाटकों का विकास हुआ। अ, राजधानी में आप देखें तो राष्ट्रीय नाट्य अकादमी या जो राष्ट्रीय नाट्य मंच का विकास हुआ, मंडी हाउस वगैरह, बॉब क्रिस्टोफर, अ, बाबा कारंत, शांता गांधी, अ, राम गोपाल बजाज, कैसे र-, अ, इतने प्रखर रंगकर्मी हुए और इन्होंने रंगमंच को एक नई दिशा दी। प्रश्न यहाँ जो है इन सबसे हटके है। हिंदी रंगमंच के विकास में वो भी स्वतंत्रता के बाद लोक नाट्य की भूमिका। अगर आप उड़ीसा बंगाल से हैं तो आपने यात्रा का नाम सुना है, जिसे जात्रा कहते हैं। बिहार के या उत्तर प्रदेश के हैं, कानपुर वगैरह से, तो नौटंकी का नाम सुने होंगे। बिहार यूपी से हैं आप लोग तो रामलीला का नाम सुने होंगे। वृंदावन मथुरा वगैरह से हैं तो रासलीला का नाम सुने होंगे। उत्तर भारत के हैं, शादियों के विषय में थोड़ा बहुत जानते हैं तो स्वांग का नाम सुने होंगे। और नुक्कड़ का नाम तो आप सुने ही होंगे। तो नुक्कड़, रासलीला, स्वांग, रामलीला, यात्रा या जात्रा, नौटंकी, है ना, जत्था। अरे खास करके उत्तरी भारत में शादियों में देखिएगा समियाना लगाती हैं और उसमें नर्तकियों का नृत्य वगैरह या और भी कई रंगारंग कार्यक्रम आयोजित आयोजित किया जाता है। नौटंकी, ये सब लोक नाट्य शैलियाँ हैं और इन सबने कहीं ना कहीं रंगमंच को, थिएटर को, रंगमंच में भी खुला रंगमंच, ओपन थिएटर को विकसित करने की भूमिका निभाई। इसीलिए कहा ये प्रश्न हट करके है, इसे वही लिख पाएगा जो समाज में घूमता हो, ना कि किताब पढ़ता हो। दोस्तों, आठवां प्रश्न फिर देखिए छायावाद पर भी पूछ लिया और जयशंकर प्रसाद पर भी पूछ लिया। जयशंकर प्रसाद के नाटक तत्कालीन राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना की अभिव्यक्ति। आप दो नाटकों को पढ़ते हैं स्टेट पीसीएस और आईएएस में, स्कंदगुप्त और चंद्रगुप्त। प्रश्न है राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना। प्रसाद जी ऐतिहासिक नाटककार रहे और ऐतिहासिक नाटककार होने के नाते उन्होंने इतिहास का सर्जनात्मक प्रयोग किया। अब इस बात को समझिए कि उनके नाटकों में इतिहास या अतीत को स्वर्णिम दर्शाया गया और इतिहास के तीन कालखंडों को उन्होंने मौर्य वंश, गुप्त वंश और हर्ष काल को उन्होंने विशेष महत्व दिया। प्रसाद जी मानते थे कि जो अतीत है वह हर हाल में वर्तमान के आदर्श को संगठित करने के लिए जरूरी है। इसलिए नाटक विशाख की भूमिका में उन्होंने लिखा कि हम अतीत का अनुशीलन करते हैं या कोई भी जाति करती है तो वर्तमान के आदर्श को संगठित करने के लिए। प्रसाद अपने नाटकों में दो बड़ी चीज को लेकर के आए। एक, यदि हम अतीत में शकों, हुणों को, यवनों को खदेड़ सके तो वर्तमान में अंग्रेजों को नहीं खदेड़ सकते। दूसरी चीज कि उस अतीत में भी हिंदू और बौद्ध जनता लड़ रही थी, सामंती भोग विलास था, आपसी फूट षड्यंत्र की परिस्थितियां थीं और अंग्रेजी काल में भी हिंदू मुसलमान जनता आपस में लड़ रही है, यहाँ भी भोग विलास है, लोग आपसी फूट के शिकार हैं। तो जब हम वहाँ शकों को, हुणों को, यवनों को मार भगाए तो यहाँ क्यों नहीं भगा सकते? इसके लिए क्या जरूरी है? सांस्कृतिक सामाजिक एकता।
इसके लिए क्या जरूरी है? उदार राष्ट्रीयता। इसके लिए क्या जरूरी है? पश्चिमी संस्कृति और विदेशी वस्तुओं की जो नकल वृत्ति है उससे मुक्ति पाना, औपनिवेशिक मानसिकता से मुक्त होना। इसके लिए क्या जरूरी है? नारी स्वतंत्रता। इसीलिए प्रसाद के नाटकों के नारी पात्र अत्यंत सशक्त पात्र हैं। तो देखिए कितना सुंदर सा प्रश्न है, करेक्ट है दोस्तों। आठवां का जो बी है, घनानंद की भाषा प्रवीणता। अब इस प्रश्न को शुक्ल जी के स्टेटमेंट से समझिए। शुक्ल जी ने कहा कि घनानंद रस मूर्ति है। रस का अर्थ ही शुक्ल जी कहते हैं अनुभूति को जो जन्म दे, और अनुभूति का अर्थ जिसकी भाषा आम जन तक पहुंच सके। घनानंद का अगर आपने नाम सुना है तो रीतिकाल की तीन धाराएं हैं। रीतिकाल में रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध और रीतिमुक्त। रीतिमुक्त धारा से घनानंद जुड़े हैं। रीतिमुक्त धारा को रीति स्वच्छंद धारा कहा गया। रीति स्वच्छंद कवियों में घनानंद वियोग की मार्मिकता के कवि हैं। घनानंद कहते हैं कि लोग हैं लागी कवित बनावत, मोहे तो मेरो कवित बनावत, मुझे तो मेरी कविता बनाती है। घनानंद कहते हैं कि प्रेम ऐसा चाहिए जो लेन देन से मुक्त हो, जो सिर्फ त्याग और समर्पण की बात करे। कहते हैं अति सूद हो स्नेह को मार्ग है, जहां नेकु सयानप बांक नहीं। तुम कौन धौपाटी पढ़े हो लला, मन ले हूँ पैदे हूँ छटाक नहीं। घनानंद भी अन्य रीतिकाल के कवियों की तरह ब्रजभाषा में ही लिख रहे थे, लेकिन इस ब्रजभाषा में वियोग की, प्रेम की पीड़ा ऐसी है ये आम जनमानस के हृदय को छूती है। इसलिए शुक्ल जी, द्विवेदी जी दोनों ने रीतिकाल के दरबारी रचनाकारों यानी रीतिबद्ध और रीतिसिद्ध रचनाकारों की जगह रीतिमुक्त कवियों की प्रशंसा की। घनानंद कहते हैं कि सीखा भी तो क्या सीखा।
घनानंद की तरह रीति मुक्त कवियों का तर्क है कि प्रेम जो है वो तलवार की धार है। यह प्रेम का पंथ कराल महा तलवार की धार पे धावनो है। कहते बस सिर्फ सीखे तो इतना सीखे, सीख लीनो मीन मृग खंजन कमल नैन, सीख लीनो जस और प्रताप को कहानो है। अगर सीखना है तो अनुभूति सीखिए, हृदय के भाव की चर्चा कीजिए। तो निष्कर्ष, घनानंद की कविता हृदय की पीड़ा को व्यक्त करती है, इसीलिए उनकी भाषा में, उनके भावों में प्रवीणता है और इसीलिए रसमूर्ति है। जबकि रीतिकाल के रीतिबद्ध और सिद्ध रचनाकार अनुभूति नहीं, अभिव्यक्ति कौशल की बात कर रहे थे, गागर में सागर शैली की बात कर रहे थे। वो प्रेम को चौगान का खेल मानते थे, लेकिन घनानंद प्रेम को दिल का उद्गार मानते हैं, संपूर्ण जीवन का उत्सर्ग मानते हैं। कहते हैं जीवन को खोकर ही जीवन में प्रेम पाया जा सकता है। इसलिए लिखते हैं, कबहूँ वा बीमासी सुजान के आंगन मोर सुआन ले बरसो। करेक्ट है, आंसुओं से इनकी कविता लिखी गई। तो ये आठवां का बी है। दोस्तों, अज्ञेय की कहानियों की विशेषताएं, ये आठवां का सी अंतिम प्रश्न है। अगर आपको अज्ञेय की कहानी के विषय में, तो एक तो नई कहानियों की शुरुआत आप जानते होंगे कि कमलेश्वर राजेंद्र यादव और मोहन राकेश से हुई, लेकिन अज्ञेय ने भी इसमें एक बड़ी भूमिका निभाई। इनकी कहानियों में आधुनिक भावबोध है, ये सबसे बड़ी विशेषता है। इनकी जो कहानियां हैं वो मनोविश्लेषणवादी हैं। आप अगर रोज कहानी को पढ़ें, जिसे गैंग्रीन आरंभ में नाम दिया गया, कोठरी की बात कहानी को पढ़ें, मेजर चौधरी की वापसी कहानी को पढ़ें, या अगर आपको मन करे तो जो फ्रांसीसी महिला को आधार बनाकर या पूर्वोत्तर भारत की महिला को आधार बना करके वो बतखें कहानी लिखी उन्होंने, उसको पढ़ें। तो इन सभी कहानियों में आप देखिएगा कि अज्ञेय जीवन के आधुनिक भाव, अकेलापन, कुंठा, संत्रास, अजनबीयत, मूल्यों से बेगानापन और मन का विश्लेषण करते हैं। फ्रायड का प्रभाव है, अवचेतन मन की बात करते हैं। दोस्तों, इनकी कहानियों में चिंतनशीलता और वैचारिकता हद से ज़्यादा है, इसीलिए इनकी कहानियों में कहानीपन कमजोर है, पात्र प्रबल है।
और यही वजह है कि इनकी कहानियाँ निबंधात्मक कहानियाँ हैं। कैसी कहानियाँ हैं? निबंधात्मक कहानियाँ हैं। अज्ञेय अपनी कहानियों में तत्समनिष्ठ भाषा का प्रयोग करते हैं। किस भाषा का? तत्समनिष्ठ भाषा का। अज्ञेय की कहानियाँ सर्वसाधारण को केंद्र में रखती हैं। अज्ञेय की कहानियों में विद्रोह है, छटपटाहट है, क्रांति है। अज्ञेय की कहानियों में घटना और कथा की कमी है। अज्ञेय की कहानियां मन को आधार बनाती हैं। तो अज्ञेय की कहानी कला हो या अज्ञेय की कहानियों की विशेषताएं हों, इन मुद्दों को अगर पढ़े हों, मनोविश्लेषणवादी कथाकार हैं, आधुनिक भावबोध के कथाकार हैं, चिंतनशीलता या वैचारिकता है इनमें, कहानी पन इनमें कमजोर है, पात्र प्रबल है, वैचारिकता और चिंतनशीलता इतनी अधिक है, दार्शनिकता इतनी अधिक है कि इनकी कहानियाँ कहानी कम, निबंध अधिक लगने लगती है। इसलिए निबंधात्मक कहानी है, तत्समनिष्ठ भाषा, सर्वसाधारण। क्या है? सर्वसाधारण का प्रयोग है। आप जो भी कहानी उठा करके देखें, आपको लगेगा एकदम आम आदमी की कहानी लिख रहे हैं हमारे आपके बीच, और उस जीवन में टूटन है, ऊब है। अब रोज कहानी को पढ़िएगा तो एक महिला की कहानी, उसका पति डॉक्टर है, उस इलाके में गैंग्रीन जैसी बीमारी फैली है, वही उबाऊ जिंदगी है, जैसे सब कुछ रुका हुआ है, सारी चीज़ें ठहरी हुई हैं, जीवन में संत्रास है, कोई खुशी नहीं है। उस महिला का अपने बच्चे से लगाव नहीं है, उसके बचपन का एक रिश्तेदार या मित्र मिलने आता है, वो भांपता है कि इस घर में सीलन ही सीलन है, उबाऊपन है, जैसे सब कुछ ठहर सा गया है, कोई खुशी नहीं है, घर में चहल पहल नहीं, रौनक नहीं है। तो इसको देख करके आप लिख सकते हैं। दोस्तों याद रखिए, 2023 के फर्स्ट पेपर की हिंदी साहित्य का जो मुख्य पत्र फर्स्ट पेपर पूछा गया, ये कम समय में हम लोगों ने समीक्षा तो कर ली, लेकिन वास्तव में जब लिखने में तीन घंटे आपको लगते हैं तो मैं दो घंटे में क्या समझा सकता हूँ।
इस विषय को खूब अच्छी तरह जो लोग समझते हैं, और इसमें बहुत मेहनत की ज़रूरत नहीं है। देखिए सारी चीज़ें जुड़ी हैं, हर प्रश्न जुड़े हुए हैं, बस नियमित कक्षाएं कीजिए, क्लास किसी की भी, अच्छे टीचर, अ, सारे टीचर अच्छे होते हैं, जो भी मेहनत करेंगे वो अच्छे ही होंगे, वो ईमानदारी से पढ़ाएंगे, लेकिन ढंग से पढ़िए। आजकल तो ऑनलाइन की इतनी अच्छी सुविधा है, PW जैसे इतने सुंदर प्लेटफॉर्म हैं, ओनली आई ए एस जैसे, PW फिजिक्स वाला जैसे प्लेटफॉर्म, घर बैठे ही पूरा सिलेबस आपको एकदम पहुंचा रहे हैं और बहुत ज़्यादा उसमें कोई व्यावसायिकता भी नहीं है। प्रतिमा, प्रतीकात्मक चार्ज में जब इतनी अच्छी पढ़ाई देने को ऐसे मंच बने हैं तो ढंग से पढ़िए, इस विषय से सफलता बहुत ही सुनिश्चित है और सहज है। तो ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्ते दोस्तों, हम सेकंड पेपर पर विश्लेषण अगली ही क्लास में भेजेंगे आप तक। धन्यवाद।